Okay, hello friends, welcome to special techno channel. सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। आज की क्लास बेहद महत्वपूर्ण होने वाली है जो भी students steel authority of India limited की प्रिपरेशन कर रहे हैं। यहां पर हम लोग राउरकेला स्टील प्लांट के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने वाले हैं। ये नवंबर 2017 में जो steel authority of India limited Rourkela steel plant ने एग्जाम पेपर को कंडक्ट कराया था, उस क्वेश्चन पेपर को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल जो भी लोग जुड़े हैं क्वालिटी के बारे में क्लियर करिए, वॉइस क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी में कोई इशू तो नहीं आ रहा है। देन हम लोग क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। ये जो क्वेश्चन पेपर है steel authority of India limited Rourkela steel plant का है, जो कि 17 नवंबर 2017 को लिया गया था। Attendant cum technician trainee fitter का क्वेश्चन पेपर को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अब यहां पर जो मशीनिस्ट वाले स्टूडेंट्स हैं, डेफिनेटली आप लोगों का सिमिलर सेम जो है पैटर्न रहने वाला है, कुछ भी चेंजेस नहीं होता है। नॉन टेक्निकल का भी यहां पर हम लोग थोड़ा सा पोर्शन देख रहे होंगे। अब इससे पहले यदि हम लोग बात करें steel authority of India limited जो नॉन टेक पूछता था, वहां पे जो रेशो था वो भी हमारा टेक्निकल का ज्यादा था। इस वैकेंसी में इन्होंने रेशो को भी कम किया है। जैसे कि पिछली वैकेंसियों में ये रेशो 80-20 का हुआ करता था, यानी कि 80% टेक्निकल क्वेश्चन एंड 20% नॉन टेक्निकल क्वेश्चन, लेकिन इस बार उसको घटाकर 50-50 रेशो कर दिया है। 50% टेक्निकल क्वेश्चन पूछे जा रहे होंगे और 50% नॉन टेक्निकल क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा रहे होंगे। नमस्ते, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, नमस्ते सभी स्टूडेंट्स को। आगे बढ़ने से पहले हम जनरल अवेयरनेस के बारे में भी बात कर रहे होंगे, सारी चीजें बात कर रहे होंगे। आगे बढ़ने से पहले जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनको इन्फॉर्मेशन नहीं है, मैं थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा। Steel authority of India limited Rourkela steel plant का ऑलरेडी कोर्सेज जो है हम लोगों का चालू है, जो डिस्काउंट ऑफर में अभी अवेलेबल है। चाहो तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। कोर्स कंटेंट में आप लोगों का टेक्निकल बेसिक से लेके एडवांस तक चल रहा है, जनरल अवेयरनेस वहां पे चल रहा है। तो अभी लगभग 9 क्लासेस यानी कि 9 क्लास हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं, जिसमें सेफ्टी की क्लास हो चुका है, मेजरमेंट मेजरिंग टूल का क्लास हो चुका है, marking and marking tool start हो चुका है, जनरल अवेयरनेस के 2 लेक्चर्स हो चुके हैं। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जो इच्छुक हैं डेफिनेटली ज्वाइन करना चाह-, चाहते हो तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां से कर सकते हो। अब ये तो हो गई भैया बात, प्रमोशन वगैरह हो गया है। अब हम लोग मुद्दे पर आते हैं कि यहाँ पर क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन किस लेवल के हैं। अब यहां पर देखो बहुत ही फास्ट हम लोग चलेंगे, पूरे क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे। यहां पर जो रेशो है आप लोग देख सकते हो, 2 पार्ट में क्वेश्चन पेपर को डिवाइड किया है, जिसमें 80 क्वेश्चन हमारे टेक्निकल नॉलेज होंगे और 20 क्वेश्चन यहां पर जनरल एप्टीट्यूड के पूछे जाएंगे। तो यहां पर हम लोग टेक्निकल क्वेश्चन को भी देख रहे होंगे एंड जनरल एप्टीट्यूड के क्वेश्चन किस प्रकार के हैं उन चीजों को भी समझ रहे होंगे। तो टेक्निकल क्वेश्चन पर आते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन की यदि बात करें, यहां पर पूछा है the unit of a lathe which houses the lathe spindle and control levers for speed selection is called, यानी कि खराद की एक इकाई जिसमें गति का चयन करने के लिए खराद तुर्क या नियंत्रक लीवर लगे होते हैं उसको क्या कहा जाता है।
फटाफट से बताइए क्या कहा जाता है, क्या उसको अग्र स्कंद यानी कि head stock, tail stock, feed box या कैरेज। यहां पर हिंदी आप लोग देख सकते हो किस लेवल की बेसिकली दी गई है कि हेड स्टॉक को अग्र स्कंद बोला गया है, टेलस्टॉक को चलो धन्यवाद है कि टेलस्टॉक बोल दिया गया, प्रभरण पेटी, प्रभरण पेटी बोला गया फीड बॉक्स को, एंड कैरेज यानी कि काठी। तो आप लोग समझ सकते हो शुद्ध हिंदी यहां पे जो है बेसिकली दी गई है, निमी का पैटर्न टोटली दिया गया है। तो यहां पे डिट्टो, बिल्कुल ये क्वेश्चन पेपर डिट्टो डीएमआरसी जो पहले हुआ था उस टाइम का क्वेश्चन पेपर है एग्जैक्टली। यहां पर मोहसिन खान मतलब कि 2017 से जुड़े हुए हैं ये। बहुत अच्छा लगा मुझे कि ये कमेंट आया क्योंकि 2017 में ये क्वेश्चन पेपर हुआ जब भी मैंने इसको डिस्कस कराया था, और उससे पहले डीएमआरसी के क्वेश्चन पेपर को भी मैंने डिस्कस कराया था जहां से टू कॉपी क्वेश्चन पेपर आया था। जिन लोगों ने 2017 में भी क्वेश्चन पेपर दिया था वो लोग भी बहुत खुश हुए थे, सर आपने उससे पहले डीएमआरसी के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कराया, एज इट इज क्वेश्चन वहां से पूछे गए थे। तो इसीलिए ये क्वेश्चन पेपर को एक बार 2017 में जिस दिन जिस टाइम पेपर हुआ था, आंसर किया आया था, उस टाइम भी मैंने सॉल्व कराया था। तो यहां पे काफी लोगों ने उस वीडियो को भी देखा होगा, इसलिए हम लोग क्विक रिवाइज करने वाले हैं क्योंकि जो ओल्ड वीडियोज है वो नए लोगों के पास में नहीं जाता है क्योंकि वो वीडियो डेड हो चुका है। इस वजह से यहां पर क्विक रिवीजन आप लोगों का हो जाएगा, एक आइडिया मिल जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन यहां पर थे। तो बहुत ही फास्ट चलेंगे, तुरंत जल्दी हम लोग क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। तो यहां पर क्या राइट आंसर होगा, हेड स्टॉक, बिकॉज क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, यहां पे बोल रहा है खराद मशीन की एक इकाई जिसमें हम लोग कर क्या रहे हैं, बेसिकली स्पीड सिलेक्शन कर रहे हैं, स्पीड को कम करना, स्पीड को ज्यादा करना, हम लोग किस माध्यम से करते हैं, गियर के माध्यम से करते हैं। जब बड़ा गियर छोटे गियर को चलाएगा स्पीड इंक्रीज होगी, छोटा गियर बड़े गियर को चलाएगा स्पीड डिक्रीज होगी। तो वो सारा चीज हमारा कहां पर होता है, हेड स्टॉक में होता है। इसीलिए करेक्ट आंसर क्या है, head stock is the right answer. अगला क्वेश्चन देखो क्या बोला, the property of a material by virtue of which a body return to its original shape after removal of the load is called। यानी कि किसी पदार्थ के गुणधर्म जिसके कारण भार को हटाने के पश्चात कोई भी पिंड अपनी मूल आकृति में लौट आता है उसे का, क्या कहा जाता है। क्या करेक्ट आंसर है आप लोगों का, क्या है? बहुत बढ़िया भाई, क्या निकल के आ रहा है यहां पर, इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी और प्लास्टिसिटी दो प्रॉपर्टी है हमारी मेटल की। इवन मैं बोल सकता हूं कि यदि मेटल की प्रॉपर्टीज के बारे में जाएं तो आप लोगों से कोई नहीं रोक सकता है कि steel authority of India limited question ना पूछे। भैया वो स्टील बना रही है, स्टील का प्रोडक्शन कर रही है, स्टील के बारे में नहीं पूछेगी तो किसके बारे में पूछेगी, ये आप सोच के चलो। तो steel authority of India limited में आप लोगों की मेटल की फिजिकल प्रॉपर्टी, मेटल की मैकेनिकल प्रॉपर्टीज एवं हीट ट्रीटमेंट के ऑपरेशन बेहद जरूरी है कि आपके हर चीज क्लियर हो। यहां पर इलास्टिसिटी की बात करें, जब हम लोग किसी मटेरियल के ऊपर लोड लगाते हैं और उसके आकार में परिवर्तन हो जाता है, जब हम लोग लोड को रिमूव करते हैं वह अपने ओरिजिनल शेप में आ जाता है, वो हमारा कौन सी प्रॉपर्टी कहलाती है, इलास्टिसिटी। लाइक स्प्रिंग, स्प्रिंग को हम लोग खींचते हैं, उसके आकार में वृद्धि होती है, लेकिन जैसे ही हम लोग उसको छोड़ते हैं वह पुनः अपने मूल आकार में आ जाता है। ये होती है इलास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी क्या है? जब हम लोगों ने किसी मेटल के ऊपर फोर्स लगाया लेकिन उसके आकार में परिवर्तन तो हो गया, लेकिन वो परमानेंट डिफॉर्मेशन हो गया, यानी कि उसने अपना शेप ही बदल लिया, वो हमारी प्लास्टिसिटी प्रॉपर्टी होती है। और प्लास्टिसिटी प्रॉपर्टी की वजह से ही हम लोग फोर्जिंग कर पाते हैं। और फोर्जिंग में करते क्या है, किसी भी मटेरियल का, किसी भी जॉब का आकार को बदलते हैं, क्योंकि वहां पर प्लास्टिसिटी गुण होता है। तो प्लास्टिसिटी में क्या होता है, आकार परमानेंट बदल जाता है। इलास्टिसिटी में क्या होता है, लोड हटाने पर अपने ओरिजिनल शेप में आ जाता है। तो यहां पर इन्होंने बोला है कि जब हम लोग भार को हटाते हैं के पश्चात में पिंड अपनी मूल आकृति में आ जाता है, तो वो हमारी कौन सी कहलाएगी, प्रत्यास्था, यानी कि elasticity is the right answer. Quick return mechanism is called. Quick return mechanism जो होता है वो हमारे शेपिंग मशीन में होता है, सरूपण machine, shaping machine. Right answer क्या होगा, डी ऑप्शन। जहां से हम लोग क्या कर रहे होते हैं, जो हमारा फ्री स्टॉक है वो हमारा काफी तेजी से जा रहा होता है और कटिंग स्टॉक जो होता है वो हमारे फीड के अकॉर्डिंग जा रहा होता है। सर इससे क्या होता है भैया, समय की बचत होती है और समय की बहुत कीमत है, है ना। तो इसीलिए आप लोग ये वीडियो को देखिएगा, ये बहुत जरूरी है एग्जाम से पहले आप लोगों के लिए ये वीडियो। अगला क्वेश्चन क्या है, चूज द रॉन्ग स्टेटमेंट. यहां से आप लोगों को गलत स्टेटमेंट को चुनना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको समझ लीजिएगा, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। सबसे पहला ऑप्शन बोल रहे हैं the different spindle speed on a lathe from geometrical progression, यानी कि खराद पर भिन्न तुर्क गतियां ज्यामितीय अनुक्रम बनाती हैं। ज्यामितीय अनुक्रम, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन का मतलब क्या है कि अलग-अलग स्पीड में अलग-अलग शेप पर हम लोग जनरली काम कर रहे होते हैं। यहां पर बोल रहा है the lead screw of a lathe has single start thread, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। The lathe centres are provided with standard taper now as Morse taper, कि जो लेथ सेंटर होते हैं उसके ऊपर क्या कटा होता है, मोर्स स्टैंडर्ड टेपर कटा होता है, एमटी टेपर कटा होता है। लेकिन डी ऑप्शन को समझिएगा, tumbler gear in lathe are used to reduce spindle speed. This is very very most important. समझने का कोशिश करिएगा टम्बलर गियर यूनिट को, क्योंकि यहां से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टम्बलर गियर यूनिट की यदि हम लोग बात करें तो टम्बलर गियर यूनिट बेसिकली तीन गियर का एक सेट होता है और ये तीनों गियर का साइज भी सेम होता है, राइट। इसका यूज कहां पर करते हैं, क्या स्पिंडल स्पीड को रिड्यूस करने के लिए करते हैं? नहीं, किस लिए करते हैं, फीड की डायरेक्शन को चेंज करने के लिए। अब कई बार ऑप्शन आपको देता है क्या स्पिंडल की जो रोटेशन है उसको बदलने के लिए करते हैं? जी नहीं, फीड की डायरेक्शन को चेंज करने के लिए। फीड की डायरेक्शन कब चेंज होगी सर? फीड की डायरेक्शन चेंज होगी फीड सॉफ्ट और लीड स्क्रू के घूमने की डायरेक्शन को चेंज करेंगे, क्योंकि हमारा जो फीड शाफ्ट या लीड स्क्रू है, राइट, वहां पर हमारा कैरेज जुड़ा हुआ है हाफ नट लीवर के माध्यम से, जैसे कि या फिर डायरेक्टली फीड रॉड से जुड़ा हुआ है, तो यदि उसके रोटेशन की दिशा बदलेगी वहां पर हमारे फीड की डायरेक्शन बदल जाएगी। लाइक अभी फीड हमारा टेलस्टॉक से हेड स्टॉक की तरफ जा रहा है, यदि उसको अपोजिट डायरेक्शन में हम घुमाते हैं तो वो हेड स्टॉक से टेलस्टॉक की तरफ जा रहा होता है। तो यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है, यहां पर इंपॉर्टेंट है टम्बलर गियर यूनिट बेसिकली करता क्या है, इसका मेन पर्पस क्या है, फीड की डायरेक्शन को चेंज करना। अब वो फीड की डायरेक्शन को चेंज करने का मतलब क्या है, उसको अलग-अलग तरीके से पूछ सकता है। लाइक दूसरा तरीका है फीड सॉफ्ट एवं लीड स्क्रू के रोटेशन की डायरेक्शन को चेंज करना, यह भी करेक्ट होगा क्योंकि इसी की वजह से हमारी फीड की डायरेक्शन भी चेंज होती है। लेकिन यदि वो आपको गुमराह करने की कोशिश करता है, जैसे कि वो बोलता है कि स्पिंडल की डायरेक्शन को चेंज करना, या फिर या फिर बोल सकता है कि स्पीड को रिड्यूस करना, ये सभी स्टेटमेंट गलत हो जाते हैं क्योंकि आप Special techno से पढ़े हुए हो, आपको ये चीजें बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हैं, राइट। तो यहां पर रॉन्ग स्टेटमेंट बोला है और करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, because इन्होंने बोला है रिड्यूस द स्पिंडल स्पीड, जो कि हमारा टम्बलर गियर मैकेनिज्म नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है a turning tool with nose radius is, यानी कि नासिका त्रिज्या सहित एक टर्निंग औजार होता है। क्या multiple point tool, single point tool, two point tool या नॉन ऑफ द अबव? तो हमको पता है टर्निंग टूल हमारा कैसा होता है sir, single point cutting tool होता है, जो लेथ मशीन पर जनरली हम लोग यूज कर रहे होते हैं। अगला question, this is very very most important question. Again question को समझ के आंसर देने की आवश्यकता है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है it is required to cut screw thread of 2 millimetre pitch on a lathe machine, यानी कि कोई लेथ मशीन है उसके ऊपर जो हम लोगों को थ्रेड काटनी है वर्कपीस के ऊपर वो 2 मिलीमीटर की है। समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे का स्टेटमेंट में ये बोल रहे हैं the lead screw has a pitch of 6 millimetre. उस लेथ मशीन का जो लीड स्क्रू है वहां पर जो पिच है उस लीड स्क्रू के पिच की बात कर रहा है वो 6 मिलीमीटर की है। बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। If the spindle speed is 60 RPM, जो हमारा स्पिंडल आरपीएम है यानी कि वर्कपीस किस आरपीएम पर घूम रहा है, 60 आरपीएम पर घूम रहा है, then speed of the lead screw will be. यहां पर पूछा कि लीड स्क्रू की स्पीड क्या होगी, क्या करेक्ट आंसर होगा, क्या करेक्ट आंसर यहां पे निकल के आएगा भैया? कमेंट में क्या चल रहा है? अरे यहां <laughs> कोई गड़बड़ नहीं करेगा भाई, कमेंट में कोई गड़बड़ नहीं करेगा। पढ़ाई के ऊपर ध्यान दो, अभी इंपॉर्टेंट समय आप लोगों का है, मैं लगा हुआ हूं तो थोड़ा सा देख लो, है ना, पढ़ाई वढ़ाई करो थोड़ा। अब देखो यहाँ पे थोड़ा चीजों को समझो, देखो कुछ चीजें सीरियस हैं, कुछ चीजों को समझना बेहद जरूरी है, क्योंकि क्या है ना, ये टॉपिक महत्वपूर्ण है। समझिएगा क्या बोल रहे हैं, क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि भैया ये हमारा है एक वर्कपीस, ये हमारा एक वर्कपीस है जो बंधा हुआ है सर लेथ मशीन पर, और ये हमारा एक कटिंग टूल है। और कटिंग टूल कहां पर है सर? ऑब्वियस सी बात है टूल पोस्ट में फिट होगा, ये तो पता है हम लोगों को। लेकिन टूल पोस्ट कहां फिट है सर? टूल पोस्ट फिट है कंपाउंड स्लाइड के टॉप स्लाइड के ऊपर। दैट इज गुड, ये भी बहुत बढ़िया बात। भैया कंपाउंड स्लाइड कहां फिट है सर? कैरेज के ऊपर। कैरेज कंपाउंड स्लाइड कहां फिट है? क्रॉस स्लाइड के ऊपर। क्रॉस स्लाइड कहां फिट है? कैरेज। कैरेज कहां? सैडल। सैडल किससे जुड़ा हुआ है? सैडल किससे जुड़ा हुआ है सर? यहां से ये हमारा पूरा का पूरा फीड बॉक्स हो गया, यहां से दो रॉड निकली हैं, ये हो गई हमारी फीड रॉड और ये हो गई हमारी लीड स्क्रू, राइट। तो जो लीड स्क्रू है ना, यहां पर हम मान लेते हैं कि पूरा का पूरा इसको लीड स्क्रू मान लेते हैं, क्योंकि कई सारे लीड स्क्रू में ही हम लोग एक ग्रुप काट देते हैं, वो फीड शाफ्ट का भी काम करती है। तो ये यहां पर हाफ नट के माध्यम से हमारा क्या जुड़ा हुआ है? सैडल जुड़ा हुआ है, और सैडल से हमारा डायरेक्टली ये अटैच है। यानी कि कहने का मतलब क्या है, यदि लीड स्क्रू एक राउंड कंप्लीट करे तो हमारा जो टूल है वो कितना आगे बढ़ेगा? सर लीड के बराबर आगे बढ़ेगा। ये तो आपने बहुत बढ़िया तरीके से बताया। अब चूंकि यहां पर जो थ्रेड है वो सिंगल स्टार्ट थ्रेड है, तो लीड के बराबर क्या है सर? पिच हमारे लीड के बराबर है। तो मैं बोलूं कि ये एक राउंड कंप्लीट करेगा तो टूल कितना आगे बढ़ेगा? हम यहां से देख लेते हैं कि अग्रणी पेच की पिच 6 मिलीमीटर है, तो क्या ये 6 मिलीमीटर आगे नहीं बढ़ेगा? सर बिल्कुल 6 मिलीमीटर आगे बढ़ेगा जब एक चक्कर कंप्लीट करेगा उस सिचुएशन में। लेकिन सर इसका मतलब क्या है? क्वेश्चन तो कुछ और ही पूछ रहा है, चलो क्वेश्चन को भी समझ लेते हैं। ये बोल रहा है किसी लेथ में 2 मिलीमीटर की पिच काटनी है। अब 2 मिलीमीटर की पिच कब कटेगी? कि जब हमारा वर्कपीस एक राउंड कंप्लीट करे, एक राउंड कंप्लीट करे तो कटिंग टूल कितना आगे बढ़े? सर 2 मिलीमीटर आगे बढ़े, तभी तो हमारी 2 मिलीमीटर की पिच कटेगी वर्कपीस के ऊपर, राइट या रॉन्ग? राइट है ना, यही होता है ना मतलब कि यदि हमारे दो मैचिंग कंपोनेंट है, लाइक ये बोल्ट है और नट है, इसको मैं एक चक्कर घुमाऊं इस बोल्ट के ऊपर, बोल्ट को स्थिर रख के नट को एक राउंड कंप्लीट करूं तो किसके बराबर आगे बढ़ता है? सर लीड के बराबर आगे बढ़ता है। और यहां पर हम सारी की सारी बात सिंगल स्टार्ट थ्रेड की कर रहे हैं, इसलिए लीड और पिच इक्वल है, तो मैं बोल सकता हूं पिच के बराबर आगे बढ़ती है, यानी कि 2 मिलीमीटर आगे बढ़ना चाहिए। अब यहां पे हम लोगों को क्या पता है, हमको यह पता होता है कि आरपीएम और डायामीटर दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, होते हैं ना। तो हमारा एक बेसिकली फॉर्मूला होता है, जैसे D1 बटा D2 equal to N two बटा एन वन। यानी कि इसका मतलब क्या है, ये हमारा किसी गियर का डायामीटर है, ये हमारा आरपीएम है। तो जब हम लोगों को एक गियर का डायामीटर दिया हो, दूसरे गियर का डायामीटर दिया हो, एक आरपीएम दिया हो, दूसरा आरपीएम निकालना हो, तो आराम से हम लोग निकाल सकते हैं। तो यहां पर ये इसी का सीक्वेंस हमारा पिच से रिलेटेड हो रहा है, क्योंकि जस्ट उसका अपोजिट चल रहा है। तो यहां पर हम लोग यदि निकालें तो यहां पर हमारा स्पीड रेशो क्या निकल रहा है, दो बटा छह, यानी कि यहां पर वन बाय थ्री का रेशो निकल रहा है। तो यहां पर भी हमारा यदि हम लोग स्पीड का रेशो निकालेंगे तो ये हमारा कितना निकलेगा, यदि हम लोग इसको तीन से डिवाइड कर दें तो ट्वेंटी आरपीएम निकल के आ रहा है। या फिर डायरेक्टली हम लोग मान रख दें जो फॉर्मूला है, हम लोग बोल रहे हैं यहां पे it is required to screw thread two millimetre का हम लोग मान लेते हैं दो बटा यहां पर हमारा क्या बोल रहा है छह मिलीमीटर का पिच है सबसे पहले, है ना। तो उसके आगे यहां पर इस प्रकार देखो, और यदि डिटेल्स में समझना है इसको तो और डीपली समझ लो कि यहां पर बोल रहा है कि ये किस आरपीएम पर घूमना चाहिए, ये इसका वन थर्ड आरपीएम पर क्यों घूमना चाहिए। देखो हमको काटना है दो मिलीमीटर की पिच, बहुत इंटरेस्टिंग चीज निकल के आ रही है, हमको काटना है दो मिलीमीटर की पिच। यदि ये एक राउंड घुमा और ये भी हमारा सेम घूम गया, यानी कि इसका साठ आरपीएम है और इसका भी मैं साठ आरपीएम कर दूं, तो लीड कितनी कटेगी सर, छह मिलीमीटर। क्यों कटेगी? क्योंकि हमारा मेन कनेक्शन इससे है ना कि यदि एक चक्कर घूम गया तो छह मिलीमीटर आगे बढ़ेगा। तो जब ये एक चक्कर घूमे तब इसको कितना कितना घूमना चाहिए, वन तिहाई घूमना चाहिए, वन थर्ड घूमना चाहिए, क्योंकि हमको वन थर्ड यहां पर पिच काटनी है। छह मिलीमीटर की पिच है हमारी क्या, लीड स्क्रू की, इसकी वन थर्ड क्या है पिच, हमारे जॉब पर काटनी है। तो जब हमारा वर्क पीस एक चक्कर घूमेगा, हमारे लीड स्क्रू को उसका वन थर्ड घूमना पड़ेगा। वन थर्ड घूमने का मतलब क्या है, उसका आरपीएम वन थर्ड हो जाना। जैसे कि यदि लीड, यदि वर्क पीस का आरपीएम सिक्सटी आरपीएम है तो लीड स्क्रू का आरपीएम सर कितना होगा, बीस आरपीएम। जैसे कि यदि वो एक मिनट में साठ राउंड लगा रहा है वर्कपीस, तो ये एक मिनट में कितना राउंड लगाएगी lead screw sir, only twenty round ही तो लगाएगी, जब ही तो हमारा पूरा सिस्टम सही बैठेगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी ना। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। यहां पर आइयो बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा, कोई भी दिक्कत आपको आएगी नहीं। बहुत बढ़िया तरीके से मैंने और डिटेल्स में डीपली समझा दिया है, डायरेक्ट फॉर्मूला लगा के नहीं समझाया, नहीं तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन समझिएगा, यहां पर पूछ रहा है कि stroke of a shaping machine is 250 millimetre, कि भैया शेपिंग मशीन का जो स्ट्रोक है ना वो हमारा कितना है सर, दो सौ 50 मिलीमीटर का है। और इन्होंने बोला है makes 30 double stroke per minute. इसका मतलब समझ रहे हो कि यहां पर जो हमारा 30 स्ट्रोक है, 30 स्ट्रोक पर मिनट, यानी कि वो एक मिनट में कितने स्ट्रोक लगा रहे हैं, 30 स्ट्रोक लगा रहा है, है ना। अब हमको यहां पर निकालना है overall average speed of operation. Operation का एवरेज स्पीड क्या होगा, ऑपरेटर का एवरेज स्पीड क्या होगा। अब यहां पर समझिएगा, यहां पर गाइस थोड़ा सा समझिएगा, एवरेज स्पीड पूछा गया है आप लोगों से, तो एवरेज स्पीड यहां पे क्या निकल के आएगा, कैसे निकलेगा। सबसे पहले हम लोगों को ऑप्शन मीटर प्रति मिनट में दिया गया है, मीटर प्रति मिनट में दिया गया है। तो सबसे पहला कर्तव्य हम लोगों का बनता है क्या कि 250 मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करो। तो हमको पता है सर एक मीटर इक्वल टू 1000 मिलीमीटर होते हैं। तो यदि हमको मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है तो हम लोग क्या करेंगे सर, यहां पर 250 को 1000 से भाग देंगे, यानी कि जो हमारा स्ट्रोक की लेंथ निकल के आई वह 0.25 मीटर निकल के आई, राइट। अब यहां पे मीटर प्रति मिनट, वो क्या बोल रहा है, 30 डबल स्ट्रोक पर मिनट, 30 डबल स्ट्रोक पर मिनट। अब देखो यहां पर 0.25 मीटर, यहां पर नंबर ऑफ स्ट्रोक कितने हैं सर, 30 हैं पर मिनट। यहां पर तो हमारी यूनिट क्या निकल के आएगी यहां से, मीटर प्रति मिनट। हमेशा बताता हूं यूनिट को फोकस करो, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे हमारा क्या निकल के आ जाएगा, यहां पर कितना निकल के आएगा 7.5, कितना निकल के आएगा 7.5 निकल के आएगा, 7.5 मीटर प्रति मिनट। हमारी यूनिट भी मैच कर रही है, सारी चीजें मैच कर रही हैं, समझ में आ गया, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है, सारी चीजें ऑलरेडी क्लियर हैं। सर 2 घंटे का न्यूमेरिकल क्वेश्चन का क्लास ले लो, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, बिल्कुल ले लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला क्वेश्चन क्या है, लेथ पर ढलाई के मशीनिंग हेतु किसमें पकड़ा जाना चाहिए? भैया किसको पकड़ा जाना चाहिए, जॉब को, बहुत बढ़िया। For machining a casting on a lathe it should be held in collet chuck, three jaw chuck, face plate या फोर जा चक। किसका प्रयोग करेंगे हम लोग? हमारा वर्कपीस कैसा है, कास्टिंग वाला वर्कपीस है, या हम लोग बोल सकते हैं इर्रेगुलर शेप्ड वर्कपीस है। तो इर्रेगुलर शेप्ड वर्कपीस को होल्ड करने के लिए हम लोग किसका प्रयोग कर रहे होते हैं, फोर जा चक का प्रयोग कर रहे होते हैं, चार जबड़े चक का प्रयोग कर रहे होते हैं, क्योंकि उसके इंडिपेंडेंट, अ, जॉज होते हैं जिसको हम लोग अलग-अलग सेट कर सकते हैं। तो option D is the correct answer. अगला क्वेश्चन है the square thread are usually found on, यानी कि वर्गाकार चूड़ियां अक्सर निम्न पर पाई जाती हैं। क्या होगा 9 नंबर का करेक्ट आंसर बताइए? 9 नंबर का correct answer spindles of bench vice या railway carriage coupling, feed mechanism और मशीन टूल या स्क्रू कटिंग लेथ। क्या राइट आंसर आप लोगों का निकल के आ रहा है यहां से, फटाफट से बताइए।
क्या राइट आंसर आप लोगों का निकल के आएगा गाइस? यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? थोड़ा ऑप्शन फटाफट से बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर तो भैया गलत दे रहा है, है ना, समझ में आ रहा है, कई बार ये आप लोगों को पढ़ाया है। तो राइट आंसर क्या निकल के आएगा यहाँ पर? इस spindle of bench vice, bench vice की स्पिंडल पर कौन सी थ्रेड होती है? हमारी स्क्वायर थ्रेड बेसिकली कटी होती है, ना कि फीड मैकेनिज्म और मशीन टूल्स पर। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? A option is the right answer, bench के स्पिंडल पर। अगला question, surface roughness on a drawing is represented by. Surface roughness drawing में जो सरफेस रफनेस होती है उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? चलिए क्या राइट आंसर निकल के आएगा यहां से? हम लोग ड्राइंग में सरफेस रफनेस को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? क्या हम लोग ट्रायंगल्स के माध्यम से, सर्कल के माध्यम से, स्क्वायर के माध्यम से या रेक्टेंगुलर के माध्यम से? तो हमारा अपोजिट ट्रायंगल इस प्रकार होता है ना, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि एक ड्राइंग बनी हुई है, ये ड्राइंग है, इस ड्राइंग के ऊपर यहां पर आप लोगों ने देखा होगा कि इस प्रकार जो है अपोजिट ट्रायंगल बने होते हैं। ये हमारा क्या है? ये सरफेस रफनेस को रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा आप लोगों का? A option is the right answer. सात का पंद्रह नहीं होगा, स्ट्रोक डबल ही लिया जाता है। यदि आप डबल को सोच रहे होगे तो वहां पे डबल ही लिया जाता है, सेवन पॉइंट फाइव ही होगा। The metric V thread have an angle of, metric V चूड़ियों का कोण कितना होता है? सिक्सटी डिग्री होता है, बहुत सिंपल है। The width of a square thread of pitch P, यानी कि हमारी किसी स्क्वायर थ्रेड की जो पिच है वो पी से रिप्रेजेंट किया गया है और आप लोगों से थ्रेड की चौड़ाई को पूछा है, विड्थ को पूछा है, तो आपका क्या राइट आंसर होगा भैया? जीरो पॉइंट फाइव इंटू पी, यानी कि पिच का आधा होता है। जो थ्रेड की विड्थ होती है वो क्या होती है? पिच की आधी होती है ना, क्योंकि हमारी स्क्वायर थ्रेड किस प्रकार की होती है? इस प्रकार की होती है। तो यहां पे यदि हम लोग पिच देखें सेम जगह से सेम पॉइंट तक, ये हमारी पिच हो गई, इसका आधा लोगे तो हमारा ये मान लो या फिर ये मान लो, है ना, तो ये हमारी विड्थ होती है बेसिकली, हमारी आधी होती है। अगला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट थर्टीन नंबर का निकल के आ रहा है। क्या बोल रहे हैं? पेच गेज की चूड़ियों का अंतराल 0.5 मिलीमीटर है, थिम्बल पर भागों की संख्या 25 है, पेच गेज का न्यूनतम गणन क्या होगा? The pitch of threads of a screw gauge is 0.5 millimetre, the number of deviation on the thimble is 25, the least count of the screw gauge. आप लोगों को माइक्रोमीटर के स्क्रू, अ, लिस्ट काउंट को बताना है। तो यहां पर हम लोग लिस्ट काउंट को किस प्रकार फाइंड आउट करते हैं? लिस्ट काउंट को किस प्रकार फाइंड आउट करते हैं? हमको क्या पता होता है कि भैया स्क्रू थ्रेड के ऊपर पिच कितनी कटी हुई है सर, 0.5 मिलीमीटर। इसका मतलब क्या है कि यदि हम लोग थिम्बल को एक राउंड।
एक राउंड कंप्लीट करें तो कितना आगे बढ़ेगा स्पिंडल? सर 0.5 मिलीमीटर आगे बढ़ेगा। अब एक राउंड को कितने भागों में डिवाइड किया है? सर 25 भागों में डिवाइड किया है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि 25 thimble deviation equal to 0.5 millimetre, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि पूरे डेविएशन कितना बांट रहा है, 25 भागों में बांट रहा है। तो एक थिम्बल डिवीजन इक्वल टू क्या होगा सर? 0.5 अपॉन 25 होगा, होगा कि नहीं होगा? होगा ना। तो वहां पर हम लोगों का राइट आंसर क्या निकल के आएगा? वहां पर क्या राइट आंसर निकल के आएगा? 0.02 पचम 25, तो यहां पे ये आप लोगों का क्या निकल के आएगा? 0.02 मिलीमीटर निकल के आएगा। क्लियर है ना? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट यदि हम लोग देखें अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in a bilateral system of tolerance the tolerance is allowed on. हम लोगों ने टॉलरेंस के दो टाइप में डिवाइड किया है, unilateral tolerance and bilateral tolerance. वहां पर यूनिलेटरल टॉलरेंस क्या होता है, जब हम लोग किसी बेसिक साइज के एक तरफ छूट दे रहे होते हैं वो यूनिलेटरल टॉलरेंस कहलाता है। जब दोनों तरफ छूट दे रहे होते हैं वहां पर वो हमारा बाइलेटरल टॉलरेंस कहलाता है, राइट। सर फिटर का ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो है क्लासेस है उसी को राउरकेला अटेंडेंट कम टेक्नीशियन में कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हो। टेक्निकल आप लोगों का सेम होता है कुलदीप, ऐसा नहीं है कि टेक्निकल अलग होता है, टेक्निकल सेम है। टेक्निकल स्ट्रॉन्ग क्या ये क्वेश्चन हम लोगों के डीआरडीओ में एनसीएल में काम नहीं आएंगे? डेफिनेटली आएंगे, टेक्निकल कुछ अंतर नहीं होता है। जनरल अवेयरनेस थोड़ा सा स्पेशली हम लोगों को देखना पड़ेगा, उड़िया की तरफ थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा। मे बी जहां तक अभी तक के पेपर देखे गए वहां पर, जैसे यहां पर भी जनरल अवेयरनेस के 3 से 4 क्वेश्चन पूछे हैं, हालांकि सिलेबस में नहीं है फिर भी पूछे हैं, लेकिन वो कहीं भी स्पेसिफिक नहीं गया है कि उड़िया की तरफ स्पेसिफिक चला गया हो, तो ऐसा नहीं है। Steel authority of India limited वो अपने बारे में पूछ सकता है, डिपार्टमेंट के बारे में, या फिर नॉर्मल जनरल अवेयरनेस आता है, तो ऐसा भी नहीं है, है ना। यहां पर क्या होगा, हम लोगों से बाइलेटरल टॉलरेंस के बारे में बात कर रहा है तो both side on an on the nominal size या बेसिक साइज। यूनिलेटरल टॉलरेंस की बात करता तो हमारा बेसिक साइज के एक तरफ हम लोग बेसिकली छूट देते हैं। अगला क्वेश्चन है, the hardness of a grinding wheel is specified by. जो ग्राइंडिंग व्हील की हार्डनेस होती है ग्राइंडिंग व्हील के स्पेसिफिकेशन में, वो किसके द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं? बीएचएन द्वारा, एलपीएन द्वारा, या फिर सर्च टेस्ट द्वारा, या लेटर ऑफ अल्फाबेट द्वारा। डेफिनेटली हम लोग लेटर ऑफ अल्फाबेट के द्वारा उसको रिप्रेजेंट करते हैं, उसकी हार्डनेस को। और उसकी हार्डनेस बेसिकली क्या रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे soft grade wheel, hard grade wheel, medium grade wheel, वो हमारे लेटर से रिप्रेजेंट होता है ए से लेके जेड तक जो हम लोग लेटर यूज करते हैं उससे। यदि वहां पर एम है, मीडियम ग्रेड ग्राइंडिंग व्हील, तो इस प्रकार क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है। तो एक्चुअल में हार्डनेस क्या रिप्रेजेंट करती है कि बॉन्ड ने एब्रेसिव कणों को कितनी मजबूती से होल्ड किया हुआ है, वही तो हमारी हार्डनेस होती है। अगला क्वेश्चन है, which of this material can be cut with a rasp cut file. Rasp cut file का प्रयोग किसको काटने के लिए करते हैं? लेदर है, लकड़ी है, वुड है, तो उसके लिए हम लोग करते हैं, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा।
रेस्प कट फाइल के मामले में। अगला क्वेश्चन है, cast iron and steel pipe are produced by, जो हमारा ढलवा लोहा होता है, इस्पात के पाइप होते हैं, किसके द्वारा बनाए जाते हैं? क्या यहाँ पर आ, बोला गया है स्लश कास्टिंग के द्वारा, इन्वेस्टमेंट कास्टिंग के द्वारा, ट्रू सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग के द्वारा, डाई कास्टिंग के द्वारा? तो डेफिनेटली यहाँ पर हम लोग किसके माध्यम से बनाते हैं? यहाँ पर हम लोग ट्रू सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग के माध्यम से बनाते हैं, राइट। तो यहाँ पर हमारा क्या करेक्ट आंसर होगा? यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर निकल के आएगा। अगला क्वेश्चन यदि हम लोग देखें 18 नंबर का, यहाँ पर है क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि जब त्रिज्या आर के एक पहिए में आर, यहां पर क्वेश्चन को समझिएगा, त्रिज्या आर के एक पहिए में आर त्रिज्या का एक्सल फिट हुआ है। जब पहिए की रस्सी पर शक्ति पी का प्रयोग किया जाता है तो एक्सल रस्सी द्वारा डब्ल्यू भार उठाया जा सकता है। उस स्थिति में पहिए और एक्सल की मशीनी दक्षता निम्न द्वारा व्यक्त की जाती है। क्या होगा इसका राइट आंसर यहां पे? अब देखो इसको समझिएगा, यहां पर एक फिगर बना लेते हैं हम लोग। ये हमारा एक बड़ा व्हील है, इसमें हमारा एक्सल लगा हुआ है, ये हमारा एक छोटा व्हील है, राइट। यहां पर एक रस्सी है और दूसरी रस्सी यहां पर है, क्लियर है। ये क्या बोल रहा है, आर के एक पहिए में आर त्रिज्या का एक्सल है, ये जो है इसका है हमारा कैपिटल आर और इसका जो रेडियस है वो हमारा स्मॉल are है, क्लियर है। फिट हुआ। जब पहिए की रस्सी पर पी शक्ति का प्रयोग किया जाता है, पहिए की शक्ति पर, यानी कि यहां पर लगा रहे हैं पी रस्सी का प्रयोग किया जाता है, तो एक्सल रस्सी द्वारा, यानी कि ये वाली रस्सी द्वारा डब्लू भार को उठाया जाता है। उस स्थिति में पहिए और एक्सल की मशीनी दक्षता क्या होगी? तो मशीन दक्षता बेसिकली क्या होती है, मैकेनिकल एडवांटेज वेलोसिटी रेशियो। तो यहां पर क्या होगा, मैकेनिकल एडवांटेज वेलोसिटी रेशियो क्या होगा, मैकेनिकल एडवांटेज बेसिकली क्या होगा, यहां पर क्या होगा, क्या करेक्ट आंसर निकल के आएगा? यहां पर होगा कि एक्चुअल में मशीन का मतलब क्या होता है कि हम लोग कम पावर लगा के ज्यादा वर्क कर सकें, क्योंकि हमेशा एफिशिएंसी। अब देखो यहां पर क्या है, हम लोग देखेंगे, हम लोग यहां पे मैकेनिकल एडवांटेज की कितना काम किया गया, बेसिकली यहां पर डब्ल्यू जो वेट है वो कितना उठा, वर्क कितना हुआ है, तो भार इंटू भार के द्वारा चली गई दूरी, तो यहां पर हम लोग रेडियस स्मॉल are लेंगे, ठीक है। उसी के अनुपात में यहां पर शक्ति और शक्ति द्वारा चली गई दूरी कि कितना रस्सी हमने खींचा, तो ये हमारा P है और ये शक्ति कौन से व्हील पर, बड़े वाले व्हील पर लगा रहे हैं, तो यहां पर हमारा कैपिटल आर आ जाएगा। तो ये जो है क्या होगा, W multiply by small R and P multiply by capital R, ये आएगा कि हम लोग भार को कितना उठा रहे हैं एंड हम लोग शक्ति कितना लगा रहे हैं। तो सी ऑप्शन बेसिकली क्लियर होगा। यहां पर बहुत डिटेल्स में जो सिंपल मशीन है, देखो डब्ल्यू सी एस का ध्यान रखिएगा, जो सिंपल मशीन टॉपिक है आप लोगों का, वहां से बहुत सारे क्वेश्चन 2017 में पूछे गए थे, ठीक है। तो वो चीज आपको क्लियर होना चाहिए, वहां से क्वेश्चन डेफिनेटली आप लोगों से इंक्लूड किया जाएगा, वो सारा चीज आपको कोर्स में मिल रहा होगा, आप निश्चिंत रहो, डिटेल से मिल रहा होगा, सारी चीजें बहुत सारे एग्जाम्पल के साथ मिल रहा होगा, आप निश्चिंत रहिए। यहां पर क्या बोल रहा है, खराद की मशीन पर अनियत आकार के कृत्यक को थामे रखने के लिए निम्न में से किस प्रकार के चक का प्रयोग किया जाना चाहिए? For holding the irregular shape job the lathe machine which of the following chuck to be used. यानी कि यहां पर बोल रहा है कि इरेगुलर शेप्ड वर्कपीस को होल्ड करना है तो किस प्रकार के चक का प्रयोग करेंगे? डेफिनेटली इंडिपेंडेंट फोर्जा चक का प्रयोग करेंगे, क्योंकि जिससे कि हम लोग चक के जबड़ों को अलग अलग सेट कर सकें, यानी कि इंडिविजुअली हम लोग वर्कपीस के अकॉर्डिंग उसको सेट कर सकें। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन हमारा जो है करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखो यहां पे क्या पूछ रहा है, बोल रहा है कोई भी वस्तु जिसे ऊर्ध्वाधर समतल वीपी के पीछे और क्षैतिज यानी कि एचपी के नीचे रखा जाता है वह निम्न होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंजीनियरिंग ड्राइंग से भी क्वेश्चन को इंक्लूड किया है। This is very very most important question. यहां पर समझने का कोशिश करिएगा क्या बोल रहा है। यहां पर वो एक्चुअल में क्वाड्रेंट के से क्वेश्चन पूछ रहा है। ये हमारे चार क्वाड्रेंट होते हैं ड्राइंग में, first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. ये चार क्वाड्रेंट है। ये हमारा वर्टिकल प्लान है, वीपी प्लान है, और ये हमारा हॉरिजॉन्टल प्लान है। क्लियर है ना? अब क्या बोल रहा है, any object place behind vertical plane, यानी कि वो बोल रहा है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है जो वर्टिकल प्लान के पीछे और हॉरिजॉन्टल प्लान के नीचे, बिलो हॉरिजॉन्टल प्लान, तो कहां पर है? यहां पर कोई ऑब्जेक्ट रखा है। देखो ये वर्टिकल प्लान का फ्रंट है, ये हमारा बैक है, ये हॉरिजॉन्टल प्लान का एबव है और ये बिलो है। तो यहां पे क्या बोल रहे हैं कि behind vertical plane, vertical plane ये है, वर्टिकल प्लान के पीछे और हॉरिजॉन्टल प्लान के नीचे बिलो, तो ये थर्ड क्वाड्रेंट बनता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करेगा तो वर्टिकल प्लान के आगे हॉरिजॉन्टल प्लान के ऊपर, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा। सेकंड क्वाड्रेंट क्या होगा? वर्टिकल प्लान के पीछे हॉरिजॉन्टल प्लान के ऊपर, तो हमारा सेकंड क्वाड्रेंट होगा। फोर्थ क्वाड्रेंट कब होगा? वर्टिकल प्लान के आगे हॉरिजॉन्टल प्लान के नीचे, वो हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट होगा। तो इस प्रकार क्वेश्चन पूछ लेता है। यहां पर उन्होंने बोला है कि any object place behind vertical plane and below horizontal plane, तो करेक्ट आंसर क्या होगा ऐसी सिचुएशन में? Third quadrant is the right answer. हमारा थर्ड क्वाड्रेंट जो है करेक्ट आंसर होगा। सर सिलेबस में लेथ मशीन रखने पर टर्नर की वैकेंसी क्यों नहीं निकालते? अरे अब यही तो नहीं कह सकते, टर्नर की वैकेंसी बहुत कम अभी आ रहा है, लेकिन क्या होता है ना, एक्चुअल में फिटर में भी लेथ मशीन है, मशीनिस्ट में भी लेथ मशीन है, तो टर्नर का काम कहीं ना कहीं वो लोगों को दे देते हैं, जबकि अलग से इंडिविजुअली यदि ट्रेड है तो उसकी वैकेंसी को आना चाहिए, दैट इज ओके। लेकिन क्या कर सकते हैं, अभी नहीं आ रहा, कुछ डिपार्टमेंट में बहुत कम वैकेंसी दे रहा है, लेकिन देगा देखो वैकेंसी आगे चल के। अगला क्वेश्चन बोला तिरछी सतह ऐसी सतह होती है इंक्लाइंड, यानी कि, अ, सरफेस ऑफ अ सरफेस, यानी कि इंक्लाइंड सरफेस की बेसिक बात कर रहा है, inclined to H P, B P and P P, वो तीनों से इंक्लाइंड रहेगी, तिरछी सतह की बात कर रहा है, तो डी ऑप्शन डेफिनेटली करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ग्राइंडिंग व्हील के स्पेसिफिकेशन से दे रहा है अगेन, जो कि मोस्ट पॉपुलर ग्राइंडिंग व्हील से क्वेश्चन आएगा तो आपके स्पेसिफिकेशन से ही क्वेश्चन वो ज्यादातर पूछता है। A grinding wheel is specified H W A sixty M B twenty two यहां पर दिया है, तो एम बेसिकली क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तो अभी हम लोगों ने क्या देखा था कि ग्राइंडिंग व्हील का जो ग्रेड है, ग्रेड यानी कि hard grade wheel, medium grade wheel, तो हार्डनेस को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, अभी हमने देखा था ना अल्फाबेट से रिप्रेजेंट करते हैं। एम हमारा क्या है सर, एक अल्फाबेट है, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, ग्राइंडिंग व्हील के ग्रेड को रिप्रेजेंट करेगा कि वो ग्रेड हार्ड ग्रेड का व्हील है, मीडियम ग्रेड का व्हील है या फिर सॉफ्ट ग्रेड का व्हील है, तो बी ऑप्शन यहां पर करेक्ट है। अगला question, which of the following gauges is used to measure the clearance between two matching part, दो मैचिंग पार्ट के बीच में यदि क्लियरेंस को चेक करना है, very very most popular question और इजी क्वेश्चन फीलर गेज का हम लोग यूज कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको मैं रिक्वेस्ट करूंगा सभी स्टूडेंट से नोट करके जाइएगा, एक क्वेश्चन मिल जाएगा यहां से, किसी भी एग्जाम में मिल सकता है। बोल रहा है सूची एक और सूची दो के साथ सुमेलित करें, सूची के नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करें। यहां पर दिया है मेटल की प्रॉपर्टीज और यहां पर दिया है टेस्ट कि किस मेटल की प्रॉपर्टीज को, किस प्रॉपर्टीज को हम लोग किससे टेस्ट करते हैं। Like ductility, ductility properties basically क्या होती है सर, डक्टिलिटी प्रॉपर्टीज होती है जिसकी वजह से हम किसी भी मटेरियल को वायर के रूप में कंडक्ट जो है कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि उसको खींच के क्या बना सकते हैं, वायर बना सकते हैं, तार बना सकते हैं। तो इसको कैसे टेस्ट करेंगे, टेंसाइल टेस्ट के माध्यम से करेंगे। हम लोग इधर खींचेंगे इधर खींचेंगे, जब ही तो पता चलेगा भैया खिंच रहा है कि नहीं खिंच रहा है ना। तो क्या होगा, यहां पर हमारा आ जाएगा टेंसाइल टेस्ट। दूसरा आ जाता है हमारा टफनेस। टफनेस प्रॉपर्टी क्या होती है, यदि हम लोग उसके ऊपर चोट मारते रहें लेकिन वो टूटेगा नहीं, जस्ट ब्रिटलनेस के अपोजिट होता है, चीमड़ बन जाना। जैसे कई लोग भी हो जाते हैं चीमड़, उनको कितना ही बोलते रहो लेकिन वो सुनते ही नहीं है, पढ़ाई करना ही नहीं है, है ना। तो वही वाली चीमड़पन यहाँ मटेरियल में होता है। तो टफनेस प्रॉपर्टीज बेसिकली क्या होती है, ब्रिटलनेस के अपोजिट होती है, जहां पर हम लोगों को इंपैक्ट फोर्स लगाकर, उसमें इंपैक्ट चोट लगाकर देखते हैं वो टूट तो नहीं रहा ना, नहीं टूटा मतलब उसमें ब्रिटलनेस प्रॉपर्टी है। तो टफनेस को हम लोग किसके माध्यम से, इंपैक्ट टेस्ट के माध्यम से। अब यहां पर रेजिस्टेंस टू पेनिट्रेशन, रेजिस्टेंस मतलब समझता, पेनिट्रेशन मतलब क्या होता है, उसमें भैया स्क्रेच मारना। तो जब मैं बोलूंगा कि स्क्रेच मारने का मतलब क्या है, पेनिट्रेशन का मतलब क्या है कि यदि कोई दूसरा मटेरियल किसी दूसरे मटेरियल पर खरोंच पैदा कर रहा है, उसका मतलब क्या है, जो मटेरियल खरोंच डाल रहा है वो हमारा हार्ड है एज कंपेयर टू जिसके ऊपर हम लोग, अ, स्क्रैच कर रहे हैं। या कटिंग टूल और वर्कपीस की बात करें, वर्कपीस को हम लोग काटते हैं एक कटिंग टूल के माध्यम से, क्यों कट पाता है, क्योंकि कटिंग टूल वर्कपीस से हार्ड होता है। तो यही चीज है। तो यहां पर यदि हम लोग रेजिस्टेंस टू पेनिट्रेशन की बात करें तो वो हार्डनेस टेस्ट हो जाता है। बाकी यहां पर सहनशीलता सीमा की बात करें, लिमिट की बात करें, वो हमारा फैटिंग टेस्ट हो जाता है। तो ये चारों टेस्ट किस किस प्रॉपर्टी की टेस्टिंग करते हैं ये आपको क्लियर होना बेहद जरूरी है। यहां से कई बारी क्वेश्चन पूछ लेता है। According to Indian standard specification seventy H seven G eight means that, क्या होगा भी इसका मीनिंग? यहां पर बोल रहे हैं कि भारतीय मानक विशिष्टियों के अनुसार सत्तर एच सेवन जी एट का अर्थ क्या है। तो हम लोगों ने देखा था यहां पर जो सत्तर है वो हमारा क्या है, वो बेसिक साइज है। यहां पर एच क्या है, ये हमारा हॉल का फंडामेंटल डेविएशन है। यहां पर सेवन क्या है, हॉल का टॉल, ग्रेड ऑफ टॉलरेंस है, ग्रेड ऑफ टॉलरेंस है। यहां पर जी क्या है, शाफ्ट का फंडामेंटल डेविएशन है। यहां पर एट क्या है, हमारे शाफ्ट का ग्रेड ऑफ टॉलरेंस है, राइट। तो यहां पे अब हम लोग इसके अकॉर्डिंग देख लेते हैं। Actual size is seventy millimetre, not correct because actual size workpiece के बनने के बाद मिलेगा, seventy is basic size. Tolerance grade for hole is seven, that is okay, क्योंकि यहां पर कैपिटल एच के ऊपर सेवन लगा हुआ है तो ग्रेड ऑफ टॉलरेंस सेवन जो है वो हॉल के लिए ग्रेड ऑफ टॉलरेंस है। Tolerance grade for shaft is eight, that is okay. तो यहां पर सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट हमारा करेक्ट निकल के आ जाता है। Negative rake is provided on, निम्नलिखित में से ऋणात्मक रैक कोण कहां पर प्रोवाइड किया जाता है भैया? क्या हाई स्पीड स्टील टूल पर, कार्बाइड टूल पर, किसके ऊपर प्रोवाइड करते हैं? डेफिनेटली हम लोग हाई स्पीड स्टील के टूल पर निगेटिव रैक एंगल को प्रोवाइड करते हैं। यहां पर करेक्ट आंसर क्या, वो कार्बाइड टूल पर प्रोवाइड करते हैं निगेटिव रैक एंगल को। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, क्या होगा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। निगेटिव रैक क्यों प्रोवाइड किया जाता है? ताकि हम लोग उससे जो है रफ टर्निंग कर सकें, हार्ड मटेरियल की टर्निंग कर सकें, राइट, ज्यादा डेप्थ ऑफ कट लगा सके। तो carbide tool is the correct answer. ये कॉमनली हम लोग कार्बाइड टूल पर प्रयोग कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, in drop forging, forging is done by dropping. तो यहां पर किस प्रकार ड्रॉप फोर्जिंग किस प्रकार की जाती है? ड्रॉप फोर्जिंग में basically the die with hammer at high वेलोसिटी, यानी कि उच्च वेग पर ठप्पे सहित हथौड़े को गिराना, डाई के सहित गिराना, तो उससे क्या होता है, वहां पर उस शेप का जो डाई है उस शेप का वर्कपीस जो है बन जाता है। V block is use to workshop to check, हम लोग वी ब्लॉक को किस लिए यूज करते हैं? राउंडनेस ऑफ अ जॉब, यानी कि क्या हम लोग गोलाई वाले जॉब के लिए यूज करेंगे, या फिर हम लोग डायमेंशन ऑफ ओवरऑल जॉब, या फिर surface roughness, taper on a job, तो हम लोग डेफिनेटली राउंडनेस वाले जॉब के लिए यूज करते हैं इसका वी ब्लॉक का। बेसिकली ये राउंड वर्कपीस के होल्डिंग के लिए जनरली प्रयोग किया जाता है, है ना। तो ये चीज यहाँ पे क्लियर होना चाहिए। यहाँ पे बोला कार्यशाला में वी ब्लॉक का प्रयोग निम्न की जांच करने के लिए किया जाता है, तो हम लोग राउंडनेस की चेकिंग भी बेसिकली इसके ऊपर कर सकते हैं। आ, अलग से हम लोग सरफेस गेज हो गया या डायल टेस्ट इंडिकेटर हो गया उसके माध्यम से, क्योंकि हम लोग राउंड वर्कपीस को होल्ड किसके ऊपर करेंगे, होल्ड करने के लिए तो हम लोगों को वी ब्लॉक की ही जरूरत पड़ेगी। अगला क्वेश्चन है, किस फिट में शाफ्ट का व्यास छिद्र के व्यास की तुलना में अधिक होता है? तो इंटरफियरेंस फिट में शाफ्ट का व्यास ज्यादा होगा हॉल के व्यास के अकॉर्डिंग, वहीं पर क्लियरेंस फिट में हॉल का व्यास ज्यादा होगा शाफ्ट के व्यास के अकॉर्डिंग। तो interference fit is the correct answer. For a twist drill bit the angle of twist is, तो यहां पर क्या बोल रहा है, ऐंठित बर्मा की अनी के लिए ऐंठन का कोण क्या होगा। यहां पर for twist drill bit the angle of twist is, तो कितना एंगल होगा यहां पर। बेसिकली हमारा जनरल पर्पस के लिए हमारा पॉइंट एंगल क्या होता है, पॉइंट एंगल कितना होता है सर, 118 डिग्री होता है, है ना। तो यहां पर हमारा, यहां पर क्या पूछा है, twist drill bit the angle of twist, एक तरफ का आधा एंगल बेसिकली पूछ रहा है, तो वो हमारा 59 डिग्री यहां पर होगा, जस्ट 118 डिग्री का आधा जो जनरली हम लोग रखते हैं, तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया मशीनिंग टाइम से रिलेटेड है, बोल रहे हैं इन अ लेथ ऑपरेशन, हम लोग लेथ ऑपरेशन की बात कर रहे हैं, can be calculated by the formula length of cut बटा फीड इनटू आरपीएम। तो हम लोगों ने देखा था कि भैया जॉब की लंबाई multiply by number of cut, देखो जॉब की लंबाई और नंबर ऑफ कट को मल्टीप्लाई करेंगे तो वहां पर क्या निकल के आता है, टूल ट्रेवल डिस्टेंस, क्योंकि हमारे टूल ने कितना ट्रेवल किया वही तो सबसे इंपॉर्टेंट है मशीनिंग टाइम को कैलकुलेट करने के लिए, क्योंकि भैया जितना ज्यादा टूल ट्रेवल करेगा राइट उतना ज्यादा हमारा मशीनिंग टाइम लगने वाला है। तो यहां पर वही चीज तो है, लेंथ ऑफ कट बटा फीड इनटू आरपीएम, है ना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा हमारा, मशीनिंग टाइम करेक्ट होगा। इस फॉर्मूले से हम लोग क्या निकालते हैं, मशीनिंग टाइम निकालते हैं। अब जब हम लोग कई बारी एक कट से ज्यादा कट में वर्कपीस को बनाते हैं तो length of cut multiply by number of cut भी यहां पर आ जाता है, तो वो भी हम लोगों को ध्यान में रखना होता है जब हम लोग कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन कर रहे होते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक रिवेटेड संधि में दो सहवर्ती रिवेट केंद्रों की बीच की दूरी को हम लोग अंतराल कहते हैं। कहना क्या चाह रहा है कि भैया दो प्लेटें लगी हैं, उन दो प्लेटों में रिविट लगी है, इन दोनों रिविट के जो पास की रिविट है सेम पॉइंट से सेम पॉइंट दोनों केंद्र के बीच की दूरी पिच कहलाती है। ठीक है, यदि रिविट का व्यास मिलीमीटर में डी हो तो रिविट संधि के लिए न्यूनतम चूड़ी अंतराल की गणना कैसे की जाती है? तो यहां पर बेसिकली हम लोग जो देखा जाता है वो हमारा कितना होता है, मिनिमम इसका जो होता है वह थ्री डी रखते हैं हम लोग, है ना, थ्री डी रखते हैं, यानी कि यहां पर रिविट के डायामीटर के तीन गुना जो है होना चाहिए, जनरली ये होता है। लेकिन यहां पर डी डी प्लस थर्टी दिया है, जिसका कोई औचित्य यदि हम लोग फंडामेंटली देखें तो कोई बनता नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन आया था और यहां पर आंसर इन्होंने डी प्लस थर्टी दिया था और ऐसा कोई फॉर्मूला बेसिकली होता नहीं कि यहाँ पर पर्टिकुलर वैल्यू को हम लोग रिविट के डायामीटर में प्लस कर रहे हों, या तो ये क्वेश्चन में यहाँ पर मिसप्रिंट है कि पर्टिकुलर रिविट का डायामीटर वो दे दे तो भी हम लोग वहां पे इसको इस तरीके से देख सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरीके से क्वेश्चन जो है करेक्ट नहीं माना जा सकता, क्योंकि यदि हम लोग प्लेट के किनारे से रिविट के सेंटर के बीच की दूरी देखें, वहां पर हम लोग टू डी रखते हैं, देन हम लोग सेंटर से सेंटर की दूरी यदि देखते हैं, पिच देखते हैं हम लोग रिविट की, वहां पर हम लोग कितना रखते हैं, थ्री मल्टीप्लाई बाय पिच रखते हैं। ठीक है ना। तो ये चीज यहाँ पे क्लियर होना चाहिए। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है एक बहुभुज के आंतरिक कोण का योग किसके द्वारा ज्ञात किया जाता है। तो फॉर्मूला पूछा है जिसका formula two N minus four upon nine ninety होता है मल्टीप्लाई बाय, यहाँ पर एन हमारे जैसे कितनी भुजाएं हैं, भुजाओं की संख्या बेसिकली यहाँ पे होती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे एक कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन था जहां पर एक समकोण के आधार और कर्ण के बीच का कोण थीटा है और आधार दो सेंटीमीटर ऊंचाई एक सेंटीमीटर थी, तो two tan theta upon one plus tan square theta का मान निकालना था। तो ये कैलकुलेशन वाला है, फोर अपॉन फाइव यहाँ पे करेक्ट आप लोगों का आ जाएगा। अगला अगेन टेक्निकल क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछा था, अब देखो यहाँ पे कुछ कुछ टेक्निकल में ये देखो ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि सर ये टेक्निकल क्वेश्चन में हमारा टेन थीटा ये कहाँ से दे दिया सर, मैथमेटिक्स का क्वेश्चन इंक्लूड कर दिया। डेफिनेटली यदि आपके अस्सी क्वेश्चन यहाँ पे टेक्निकल है तो फाइव टू सिक्स क्वेश्चन वो साइंस और थोड़े बहुत इधर उधर के डालता ही डालता है। जैसे आपके पचास क्वेश्चन आ रहे हैं टेक्निकल के, तो यहाँ पे आप मान के चलिए तीन से चार क्वेश्चन साइंस के क्वेश्चन इंक्लूड कर सकता है, क्योंकि साइंस हो गया, ड्राइंग हो गया, ये क्वेश्चन आपके इंक्लूड करता ही करता है। अगला फायर इज कॉम्बिनेशन ऑफ, जो आग है बेसिकली वो किससे मिलकर बनी होती है। तीन फैक्टर हम लोगों ने देखे थे, कौन कौन से, फ्यूल हो गया, हीट हो गया और ऑक्सीजन हो गया। ये तीनों फैक्टर जब हमारे मिलते हैं वहां पर फायर जो है जनरेट होती है। क्लियर है ना, वहां पर फायर जो है जनरेट होती है। और इसी के माध्यम से जब हम लोगों को ये चीज पता चला तब इसके माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, इसके माध्यम से फायर एक्सटिंग्विशर का निर्माण करते हैं। फायर एक्सटिंग्विशर तीन मेथड पर काम करता है। एक होता है स्टार्विंग मेथड, स्टार्विंग मेथड, और दूसरा होता है स्मूथनिंग मेथड, स्मूथनिंग मेथड, और तीसरा होता है हमारा कूलिंग मेथड। तो यहाँ पे ये तीनों मेथड है क्या? क्या किसी स्टूडेंट्स को पता है स्टार्विंग क्या है, स्मूथनिंग क्या है, कूलिंग क्या है? तो स्टार्विंग मेथड में हम लोग किसको रिमूव करते हैं, स्मूथनिंग में किसको रिमूव करते हैं, कूलिंग में किसको रिमूव करते हैं? क्योंकि हमको क्या पता है इन तीनों फैक्टर में से यदि एक को भी अलग कर लिया जाए तो आग को बुझाया जा सकता है। तो स्टार्विंग मेथड जो होता है वहां पर हम लोग फ्यूल को अलग कर लेते हैं जिससे कि आग कंट्रोल हो जाती है। स्मूथनिंग में हम लोग ऑक्सीजन को अलग कर लेते हैं जिससे कि फायर कंट्रोल हो जाती है, और वहीं पर कूलिंग में हम लोग हीट को कंट्रोल कर लेते हैं जिससे कि हमारी फायर कंट्रोल हो जाती है। तो ये चीज क्लियर होना चाहिए, इसीलिए यहां पर इस मेथड पर हम लोग किसका फायर एक्सटिंग्विशर बनाते हैं जिससे कि आग को बुझाया जा सके। फाइंड द करेक्ट आंसर, यहां पर करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है और ऑप्शन दे रहा है one right angle equal to hundred grade, one grade equal to hundred minute, one minute equal to hundred second. क्या यहाँ पे ऑल ऑफ दिस करेक्ट है? क्या यहाँ पे करेक्ट है? सर हम लोगों ने तो ये पढ़ा है कि one right angle equal to ninety degree और वन डिग्री इक्वल टू, अ, हमारा सिक्सटी मिनट और एक, एक minute equal to sixty second, right. लेकिन ये हमारा सीजीएस सिस्टम की बात करें तो one right angle equal to hundred grade, one grade hundred minute और वन मिनट हंड्रेड सेकेंड होता है। ये एंगल को यदि हम लोग सीजीएचएस सिस्टम में देखें उस सिचुएशन में, इसीलिए यहां पे क्या होगा, यहां पे करेक्ट आंसर हमारा डी ऑप्शन ही होगा। अगला क्वेश्चन यदि हम बात करें, यहां पर कॉटर से रिलेटेड है, कॉटर संधि किसे संचरित करने में प्रयुक्त होता है? Cotter joint is used to transmit. Cotter joint जो होता है वह दो शाफ्ट को जोड़ने के लिए हम लोग यूज करते हैं कॉटर जॉइंट को, राइट। तो वहां पर हमारा एक्सल टेंसाइल हो गया या कंप्रेसिव लोड हो गया, दोनों को वो बेसिकली ट्रांसमिट जो है कर रहा होता है। अगला question, two equal force of magnitude ten newton act at an angle of 90 degree, their resultant is equal to। तो यहां पर हम लोगों ने फोर्स जब पढ़ा था साइंस वाली क्लास में आप लोगों ने देखा, वहां पर रिजल्टेंट फोर्स का हम लोगों ने फॉर्मूला देखा था, तो सेम यहां पर रिजल्टेंट फोर्स का ओनली फॉर्मूला लगा के आप लोग इसको निकाल सकते हो। तो ये भी हमारा वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस है। जैसे कि यहां पर यदि हम लोग देखें फोर टू फाइव क्वेश्चन है टोटल क्वेश्चन पेपर में, टोटल क्वेश्चन पेपर में चार से लेके पांच क्वेश्चन है जो टेक्निकल में हमारे पूछे गए हैं, जहां जो कहां से एग्जैक्ट कहां से, यदि आपने डब्ल्यूसीएस को थोड़ा सा भी देखा है, मतलब थोड़ा सा भी देखा है, जैसे फोर्स हो गया, फोर्स में रिजल्टेंट फोर्स, भैया सभी का योग रिजल्टेंट फोर्स तो देखना पड़ेगा, है ना, तो रिजल्टेंट फोर्स हो गया, या सिंपल मशीन्स हो गया, या फिजिक्स में वर्क पावर एनर्जी हो गया, उधर हीट हो गया आप लोगों का, तो ये सब पढ़ा है, तो यहां से सिंपल क्वेश्चन जो है पूछे गए थे। अब यहां देखो इस्पात में थर्मिट वेल्डिंग में प्रयोग किए जाने वाला पाउडर क्या है, तो ए आई एल्यूमिनियम हमारा होता है यहां से।
अगला क्वेश्चन देखो क्या बोला, the formula to find the drilling time to drill a plate of thickness T. हमारी एक ड्रिलिंग प्लेट है जिसकी थिकनेस टी है और यहां पर बोला है फीड को एफ से रिप्रेजेंट किया है, एन आरपीएम रिप्रेजेंट कर रहा है। हम लोगों को टाइम निकालना है, क्या निकालना है सर? टाइम निकालना है, कितना समय लगेगा एक ड्रिल प्लेट में हॉल कर, यानी कि एक प्लेट में ड्रिल करने के लिए। हमारा फॉर्मूला क्या होता है? टूल ट्रेवल डिस्टेंस। तो टूल ट्रेवल डिस्टेंस क्या होगी भैया? जितना थिकनेस होगी उतना ही तो हमारा ड्रिल आगे बढ़ेगा, बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, है ना। तो यहां पर हम लोग क्या लेंगे, प्लेट की थिकनेस लेंगे बटा फीड इंटू आरपीएम लेंगे। लेकिन यहां पर एक चीज ध्यान रखिएगा, कई बारी हम लोग प्लेट की थिकनेस प्लस 0.3 डी करते हैं। ये 0.3 डी क्या होता है, 0.3 डी होता क्या है? ये बेसिकली क्या होता है, इसको क्यों प्लस किया जाता है जब हम लोग कैलकुलेशन बेसिकली कर रहे होते हैं, क्योंकि हमारा ड्रिल आगे से कॉनिकल शेप में होता है। कुछ ऐसा होता है कि यहां तक हमारा ये वाला जो लेंथ है वो कॉनिकल होती है। अब यहां पर जो डायामीटर है वो ड्रिल का डायामीटर है, मान के चलो ट्वेंटी, ट्वेंटी मिलीमीटर। अब हमको किसी प्लेट है, ये प्लेट जो है हमारी है 40 मीटर का थ्रो आउट ही हम लोगों को प्लस करना पड़ता है, क्योंकि आप बताइए जब इसको हम लोग यहां पर चलाएंगे तो यहां पर जब पॉइंट टकराएगा वहां से हमारी फीड चालू हो गई। अब इस पॉइंट को यदि हम लोग ओनली 40 मिलीमीटर फीड दें तो यहां पर जो हॉल बनेगा कुछ इस प्रकार बनेगा, थ्रो आउट नहीं होगा क्योंकि यहां पर एक नुकीला सा हिस्सा है वो केवल यहां तक आएगा। तो हम लोगों को इसकी जो लंबाई होती है जो कॉनिकल हिस्से की, वह 0.3 मल्टीप्लाई बाय ड्रिल का डायामीटर, ये होती है इसकी लंबाई। तो इसको प्लस कर लेते हैं जिससे कि जब हम लोग फीड दें तो इसको बाहर निकाल दें, ये कॉनिकल हिस्सा हमारा यहां आ जाए और वर्कपीस में जो हॉल बने वह प्रॉपर डायामीटर का थ्रो आउट हॉल बन सके। इसीलिए जब हम लोग ड्रिलिंग टाइम को फाइंड आउट कर रहे होते हैं वहां पर हमारा फॉर्मूला क्या होता है, टाइम इक्वल टू जॉब की थिकनेस प्लस 0.3 डी बटा फीड इंटू आरपीएम। ये होता है हमारा फीड इंटू आरपीएम। ये क्यों होता है सर, यहां पर 0.3 डी क्यों ऐड करते हैं, मैंने वो आपको एक्सप्लेन कर दिया। लेकिन क्वेश्चन में ऑप्शन में हम लोगों को ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा जहां पर 0.3 डी हम लोगों को, इसीलिए हम लोग डायरेक्ट जाएंगे। कहां पर जाएंगे कि भैया वर्कपीस की थिकनेस बटा फीड इंटू आरपीएम, तो हमारा सी ऑप्शन हम लोगों को दिख रहा है तो सी ऑप्शन की तरफ चले जाएंगे। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a tool used in cutting and external thread is called, यानी कि बाहरी चूड़ी काटने में जिस औजार का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहा जाता है। तो डेफिनेटली उसको क्या कहा जाता है, हम लोग डाई कहते हैं, जिससे इंटरनल थ्रेड हम लोग काटते हैं वो हमारा टैप होता है। काफी सिंपल क्वेश्चन है। सर गुड इवनिंग सर, मैं फर्स्ट टाइम लाइव क्लास पर आया हूं। बहुत बढ़िया अमित पांडे, स्वागत है आपका लाइव क्लास में, स्पेशल टेक्नो लाइव क्लास में। मुझे फील आ रहा है कि मैं केबीसी कंडक्ट कर रहा हूं, है ना।
चलिए अगला क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया है, यहां पर समझो क्वेश्चन को। The least count of a metric vernier caliper having 25 division on the vernier scale matching with 24 division of main scale. अब यहां पर एक मैन स्केल डिवीजन की वैल्यू 0.5 मिलीमीटर दी है, लिस्ट काउंट आपसे फाइंड आउट कर पा रहा है। देखो देखो समझो समझो, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमको क्या पता है सर, एक main scale division equal to 0.5 mm, क्योंकि यहां पर दिया हुआ है। यदि नहीं दिया होता उस केस में हम मानते हैं कि एक मैन स्केल डिवीजन बराबर एक मिलीमीटर, राइट। लेकिन हमको दिया है चूंकि, तो हमको वही मानना पड़ेगा। हमको यह भी पता है सर लिस्ट काउंट का फॉर्मूला होता है एक मैन स्केल डिवीजन माइनस एक vernier scale division, that is okay, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम डायरेक्ट फॉर्मूला लगा के आंसर निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं, लेकिन हमारे पास में एक मैन स्केल डिवीजन है लेकिन एक वर्नियर स्केल डिवीजन का मान नहीं है, तो पहले स्टेटमेंट के थ्रू एक वर्नियर स्केल डिवीजन का मान हमको निकालना पड़ेगा। वो कैसे निकालेंगे, यहां पर देखो बोला जा रहा है कि 24 भागों के मिलान, यहां पर मिलान मिलान समझ नहीं आएगा, यहां पे देख लेते हैं क्या बोल रहा है। 25 division on the vernier scale matching with 24 division. कितने sir, 25 vernier scale division matching with 24 main scale division, यही बोल रहा है स्टेटमेंट। तो हमको ये चीज तो पता है ना, क्या पता है सर, ये चीज हमको पता है कि एक मैन स्केल डिवीजन बराबर 0.5 मिलीमीटर, तो 24 मैन स्केल डिवीजन बराबर क्या होगा सर, 12 मिलीमीटर होगा कि नहीं होगा, 0.5 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहां पर हम लोग बोल सकते हैं 25 वर्नियर स्केल डिवीजन बराबर 12 मिलीमीटर, तो एक वर्नियर स्केल डिवीजन बराबर 12/25 मिलीमीटर, कोई दिक्कत ही नहीं है अभी, कहीं से कहीं तक दिक्कत नहीं है। अब हमारे पास में दोनों वैल्यू है, एक वर्नियर स्केल डिवीजन की वैल्यू है और एक मैन स्केल डिवीजन की वैल्यू है, तो हम करेंगे क्या, फॉर्मूला लगाएंगे। एक मैन स्केल डिवीजन एक बटा दो, एक वर्नियर स्केल डिवीजन बारह बटा पच्चीस, दोनों को घटा देते हैं भैया। तो यहां से ले लिया हमने 25 कॉमन, 25 दूनी 50, एंड यहां पर यहां से हमारा कितना आएगा, 50 आएगा, ये हो जाएगा हमारा 25 एंड यहां पे हो जाएगा हमारा 24, है ना। तो ये हमारा कितना एक बटा पचास आ जाएगा, एक बटा पचास आएगा तो क्या होगा, 0.02 मिलीमीटर आ जाएगा। समझ में आ गया ना, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? Sir please explain the electrician model paper. Electrician का तो यार मैं नहीं पढ़ाता हूं, मैं तो मैकेनिकल से हूं, बाकी इलेक्ट्रिशियन का करवाएंगे, है ना। मैम पढ़ाती थी, अभी तो नहीं आ रही है, उनका कुछ इशू चल रहा है, हेल्थ इशू है।
है ना। तो मैं फिटर ट्रेड का हूँ, इलेक्ट्रिक मतलब मैं मैकेनिकल सारा पढ़ाता हूँ, फिटर टर्नर मशीनिस्ट, इलेक्ट्रिकल का तो मुझे नॉलेज नहीं है। बाकी मैम को मैं जल्दी कोशिश करूंगा, यदि उनके साथ इशू है तो कोई और टीचर को लेके आएंगे, वो आपको इलेक्ट्रिशियन पढ़ाएंगे। अगला क्वेश्चन है the included angle in Acme thread is, Acme thread का इंक्लूडेड एंगल क्या होता है? 29 डिग्री होता है। अगला क्वेश्चन है for achieving a specific surface finish in a single point turning the most important factor to be controlled is, this is very very most important. क्या बोल रहे हैं, हम लोगों को स्पेसिफिक सरफेस फिनिश को अचीव करना है और सिंगल पॉइंट टर्निंग टूल के माध्यम से हम मशीनिंग कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है जिसको कंट्रोल करना रहता है, बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा? क्या करेक्ट आंसर होगा यहां पे? डेप्थ ऑफ कट होगा, कटिंग स्पीड होगा, फीड होगा या टूल रैक एंगल होगा? क्या राइट आंसर निकल के आएगा? Yes Vikram Sarabhai space centre Turner का जरूर करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। क्या होगा यहां पर राइट आंसर क्या होगा? बहुत बढ़िया, हमने क्या पढ़ा था, जो कटिंग स्पीड है वो हमारा सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ना कि फीड, ना कि फीड। यदि हम लोगों को एक स्पेसिफिक सरफेस फिनिश को अचीव करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या हो जाता है? कर्तन गति, कर्तन चाल, यानी कि कटिंग स्पीड सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर में से एक है। ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अपना दिमाग ज्यादा मत चलाइएगा, क्योंकि दिमाग चलाओगे तो आपका दिमाग बोलेगा सर फीड से ही तो होता है मैन, क्योंकि फीड रेट को कंट्रोल नहीं करेंगे तो रफ सरफेस आएगा। दैट इज ओके, आप सही बोल रहे हो, लेकिन कटिंग स्पीड उससे ज्यादा महत्वपूर्ण फैक्टर होता है, है ना। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, फीड नहीं होगा, क्या होगा? कटिंग स्पीड होगा। यहां पर करेक्ट आंसर कई बार आया है, मतलब ये क्वेश्चन फर्स्ट बार नहीं, कई बार आया है, लेकिन सेल ने यहां पर दिया था गलत, उसके बाद कंप्लेंट मतलब जो, अ, किया गया था 2017 में, उसके बाद में ये सुधर के भी आया था, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, डायनोमीटर शक्ति मापित्र युक्त को निम्नलिखित में से किसे मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? Dynamometer is a device used for the measurement of, किसको करते हैं? Force during metal cutting. Metal cutting के दौरान फोर्स को जो है मेजर करता है। अगला क्वेश्चन है clump milling is chosen while machining because, जो क्लम्ब मिलिंग होता है बेसिकली हम लोग उसको क्यों चूज करते हैं? बेटर सरफेस फिनिश के लिए, ताकि हम लोग बेहतर पृष्ठ परिष्करण प्राप्त कर सकें। यहां पर बोला गया है in blanking operation the clearance provided is, जो ब्लैंकिंग ऑपरेशन होता है वहां पर क्लियरेंस किस पर प्रोवाइड करते हैं? ऑन पंच के ऊपर और एक और ऑपरेशन हमारा कौन सा होता है जहां पर डाई पर हम लोग करते हैं, पियर्सिंग, है ना, तो वहां पर डाई के ऊपर। तो यहां पर ब्लैंकिंग की बात करी गई है तो पंच के ऊपर ओनली हम लोग क्या क्लियरेंस प्रोवाइड करते हैं। अगला question, the blank diameter used in thread rolling will be. Thread rolling में ब्लैंक डायामीटर क्या होता है? ब्लैंक डायामीटर मतलब आप लोग समझ रहे हो, ब्लैंक डायामीटर मतलब जिसके ऊपर थ्रेड काट रहे हैं वो हमारा डायामीटर क्या होगा, ब्लैंक डायामीटर कितना रखा जाता है? क्या हमारा equal to minor diameter, equal to pitch diameter, a little larger than the minor diameter of the thread, a little larger than the pitch diameter of the thread. तो क्या करेक्ट आंसर होगा यहां पर? थ्रेड रोलिंग मेथड की बात कर रहा है और थ्रेड रोलिंग मेथड में हमेशा जो ब्लैंक डायामीटर गाइस रखा जाता है वो किसके इक्वल रखा जाता है? पिच डायामीटर के इक्वल रखा जाता है। ध्यान रखिएगा किसके इक्वल रखा जाता है? पिच डायामीटर के इक्वल रखा जाता है, क्योंकि रोलिंग में हमारा मेटल का डिस्प्लेसमेंट होता है, मेटल हमारा उभार होता है। यहां पर थ्रेड रोलिंग में हम लोग मेटल की कटिंग नहीं कर रहे होते हैं। जैसे कि हम लोग बात करें सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में हम लोग ब्लैंक डायामीटर किसके इक्वल रखते हैं? सिंगल पॉइंट कटिंग टूल में हम लोग ब्लैंक डायामीटर किसके इक्वल रख रहे होते हैं? माइनर डायामीटर के इक्वल रख रहे होते हैं। वहीं पर यदि रोलिंग मेथड की बात करें पिच डायामीटर के इक्वल रख रहे होते हैं। वहीं पर यदि हम लोग डाई के द्वारा थ्रेड काटने की बात करें तो ब्लैंक साइज का फॉर्मूला क्या होता है? बड़ा diameter minus pitch upon ten, यानी कि पिच का दसवां हिस्से को यदि डायामीटर से माइनस कर दिया जाए वहां पर ब्लैंक साइज निकलता है जब हम लोग डाई के माध्यम से थ्रेड को काट रहे होते हैं। लेकिन यहां पर बोला है उन्होंने कि यहां पर हम लोग थ्रेड रोलिंग के मेथड, मेथड से थ्रेड काट रहे हैं, तो हमारा राइट आंसर क्या होगा? इक्वल टू पिच डायामीटर, चूड़ी के पिच व्यास के बराबर। अगला क्वेश्चन है, एकल बिंदु चूड़ी कर्तन औजार में आदर्शता निम्न में से क्या होना चाहिए? अब यहां पर देखो very very most important question, मैंने आपको क्या बताया कि जितने भी हमारे फॉर्म टूल होते हैं वहां पर जो रैक एंगल होता है वह zero rake angle basically provide किया जाता है। अब जो थ्रेड एंग-, थ्रेड एंगल, वो थ्रेडिंग टूल है, थ्रेड कटिंग टूल भी बेसिकली क्या है, वो हमारा फॉर्म टूल है, क्योंकि उसको भी शेप में बनाया हुआ है तो वो हमारा भी ग्रुप का निर्माण करता है, अपना शेप वर्कपीस के ऊपर छोड़ रहा है जस्ट अपोजिट। जैसे हमारा कॉनकेव टूल होता है, कॉन्वेक्स टूल होता है, उसी प्रकार से हमारा बी टूल होता है जो हम लोग थ्रेड काट रहे होते हैं या फिर जैसा शेप का थ्रेड काट रहे हैं वैसे शेप का रहता है। तो यहां पर भी जो हमारा रैक एंगल होगा वह क्या होगा, वह हमारा जीरो रैक एंगल हम लोग प्रोवाइड करते हैं। अगला question, normalising of steel is done by. Steel की नॉर्मलाइजिंग हम लोग हमेशा किस पे करते हैं? तो हम लोगों ने क्या बताया, नॉर्मलाइजिंग, स्टील की नॉर्मलाइजिंग किस लिए करते हैं? ग्रेन साइज को रिफाइन करने के लिए, है ना, उसके ग्रेन स्ट्रक्चर को पानी बरसने लगा गाइस यहाँ पे, जहां से मैं क्लास ले रहा हूं वहां से, है ना। तो ग्रेन साइज को रिफाइन करने के लिए, राइट, तो वहां पर हम लोग हमेशा स्टील को क्रिटिकल पॉइंट से ऊपर गर्म करते हैं। क्यों? क्योंकि टोटल हमारा आस्टेनाइट स्ट्रक्चर बन जाए, और वहां पर हम लोग उसको एयर कूलिंग करते हैं, यानी कि धीरे धीरे हवा में ठंडा करते हैं, जिससे क्या होता है, जो भी हमारे फेराइट, सीमेंटाइट और पियरलाइट स्ट्रक्चर हैं आस्टेनाइट में कन्वर्ट हुए हैं, वो धीरे धीरे पुनः अपने आप में डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं according to percentage of carbon. Steel में कितना कार्बन प्रतिशत है उसके अकॉर्डिंग फेराइट, सीमेंटाइट और पियरलाइट में डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं, जिससे हमारा ग्रेन स्ट्रक्चर हमेशा क्या रिफाइन हो जाता है। तो इसको ऑलवेज अपर क्रिटिकल पॉइंट से क्रिटिकल टेम्परेचर बोले या अपर क्रिटिकल टेम्परेचर से भी ऊपर गर्म किया जाता है। C option is the right answer. Clear है? अगले क्वेश्चन को यदि हम लोग देखें, the cupola is used to make, cupola में क्या बनाया जाता है भैया? कप्योला फर्नेस में हमारा क्या बनता है? कास्ट आयरन। और पुडलिंग फर्नेस में क्या बनता है? रॉट आयरन। और ब्लास्ट फर्नेस में क्या बनता है? पिग आयरन। तीनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं। The material used for coating the electrode is called, यानी कि जो इलेक्ट्रोड होता है उसके ऊपर जो कोटिंग लगी होती है वो किसकी कोटिंग होती है? क्या प्रोटेक्टिव लेयर होती है, बाइंडर होती है, डीऑक्सीडाइजर होती है या फ्लक्स होती है? फ्लक्स की कोटिंग बेसिकली हम लोग इलेक्ट्रोड के ऊपर चढ़ाते हैं। अगला क्वेश्चन यदि हम लोग देखें यहाँ पर 53 नंबर का, this is very very most important. पिछली जो क्लास थी न्यूमेरिकल, वहां पर मैंने डिटेल्स में आप लोगों को समझाया था एरर के बारे में। In a micrometer if zero graduation of the thimble is above the datum line, when the when the faces are in contact the error is, कौन सा एरर होगा कि जब माइक्रोमीटर के फेस आपस में कांटेक्ट में हो और वहां पर थिम्बल की जीरो डेटम लाइन से, जो स्लीव के ऊपर डेटम लाइन है उसके ऊपर चली जाती है, एबव निकल जाती है, या हमने बोला आगे निकल जाती है, ऊपर निकल जाती है, वो सारी सिचुएशन में कौन सा होता है? निगेटिव जीरो एरर होता है। यदि वो बोलता है डेटम लाइन के पीछे रह जाती है, नीचे रह जाती है, बिलो द डेटम लाइन, तो ऐसी सिचुएशन में पॉजिटिव रेक एंगल होता है। और हम लोगों ने पढ़ा था कि इसको करेक्ट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एरर को, यदि निगेटिव एरर है तो एरर को रीडिंग में प्लस करेंगे, यदि पॉजिटिव एरर है तो वहां पर रीडिंग को माइनस करेंगे। क्यों करेंगे वो भी मैंने डिटेल्स में आपको समझाया था। Aluminium is extract from the ore, aluminium निम्न अयस्क से निकाला जाता है। एल्यूमिनियम का अयस्क कौन सा होता है, क्या होता है अभी, कौन से ओर से निकाला जाता है? तो बॉक्साइट अयस्क से एल्यूमिनियम को निकाला जाता है। लेड का अयस्क क्या होता है? गैलेना होता है। Vernier protractor is used for measurement, vernier protractor को किसके मापन के लिए यूज करते हैं। वर्नियर प्रोटेक्टर हम लोग एंगल मेजरमेंट के लिए यूज करते हैं, जिसकी एक्यूरेसी क्या होती है, 5 मिनट की एक्यूरेसी में बेसिकली ये यूज होता है। एक हमारा नॉर्मल प्रोटेक्टर के बारे में पूछ लिया जाता है, है ना। तो वेवल प्रोटेक्टर और वर्नियर वेवल प्रोटेक्टर दोनों में अंतर होता है। वेवल प्रोटेक्टर 1 डिग्री की एक्यूरेसी में, वहीं पर वर्नियर वेवल प्रोटेक्टर की बात करते हैं या वर्नियर प्रोटेक्टर बोलता है, उसका 5 मिनट एक्यूरेसी होता है। दोनों क्वेश्चन पूछता है। 1 माइक्रोन में कितने मिलीमीटर है, 0.001 मिलीमीटर होते हैं। Simple try square use to measure, try square किसके लिए यूज होता है, 90 डिग्री के एंगल को चेक करने के लिए, ना कि मेजर करने के लिए। बेसिकली ये मापता नहीं है, ये ओनली चेक करता है, क्योंकि यहां पर दो पार्ट होते हैं, एक स्टॉक होता है, दूसरा ब्लेड होता है, और स्टॉक और ब्लेड दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री में फिक्स होते हैं। इसीलिए ये कहां पर यूज होता है, जब हम लोगों को किसी राइट एंगल को चेक करना हो या फिर किसी एज से 90 डिग्री पर रेखा खींचना हो या किसी वर्कपीस को परपेंडिकुलर बेंच वाइज में फिट करना हो, इन सभी जगह पर हम लोग किसका प्रयोग कर लेते हैं सर, ट्राई स्क्वायर का प्रयोग हम लोग कर लेते हैं। तो यहां पर क्या होगा, 90 degree angle of the job, लेकिन यहां पर मेजर की जगह पर चेक होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि यहां पर चेक नहीं है तो हम लोग इसको नहीं लगाएंगे, राइट। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन तो हम लोगों को जाना पड़ेगा। यदि नॉन ऑफ दिस होता तो डेफिनेटली हम लोग उसकी तरफ चले जाते। क्लियर है? तो यहाँ पे थोड़ा बहुत होता है, हम लोगों को क्वेश्चन पूछने का पॉइंट ऑफ व्यू को समझना होता है, उसके बाद जो है आंसर देना होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है the best position to hold the job in the vice when filing. हम लोग फाइलिंग कर रहे हैं तो सबसे अच्छा पोजीशन क्या होगा जहां पर वर्कपीस को होल्ड किया जाए, तो कोहनी के लेवल में, एल्बो के लेवल में हम लोग बेंच वाइस को फिट करते हैं, जिससे कि प्रॉपर हम लोग क्या कर सके, फाइलिंग कर सकें। क्लियर है ना? तो क्या होगा यहां पर elbow level is the correct answer. यहां पर बोल रहे हैं the number of teeth per unit length are least is, तो क्या होगा यहां पर राइट आंसर, क्या बोल रहा है, दंतुर प्रति इकाई लंबाई की संख्या निम्नतम होती है, यानी कि क्या the number of teeth per unit length are least in, यानी कि सबसे कम किसमें होती है, सबसे कम पूछ रहा है ना। तो देखो इसका जो हमारे 5 ग्रेड की फाइल होती है वो किस प्रकार होती है, rough, bastard, second cut, smooth और डेड स्मूथ। ये इसी रेशो में होती है। ये हमारा फर्स्ट नंबर, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फाइव। यहां पर नंबर ऑफ टीथ की संख्या इंक्रीज होती जाएगी। सबसे कम नंबर ऑफ टीथ होंगे रफ में, उसके बाद बास्टर्ड, उसके बाद सेकंड, उसके बाद स्मूथ, उसके बाद डेड स्मूथ। तो यहां पर देख लेते हैं हमारा रफ है ही नहीं है। बास्टर्ड, बास्टर्ड है तो बास्टर्ड करेक्ट हो जाएगा, है ना। तो ये सीक्वेंस होता है, ये क्रम होता है बेसिकली, है ना। तो यहां पर क्या होगा, bastard is the correct answer. त्रिभुज का क्षेत्रफल किसके बराबर होता है बताइए? एक बटा दो बेस इंटू हाइट, एक बटा दो आधार इंटू ऊंचाई, है ना। राइट एंगल ट्रायंगल का यदि हम लोगों को निकालना हो, यहां पर बोल रहा है कि पंचभुज के आंतरिक कोणों का योग 540 डिग्री होता है। यहां पर the ratio of isometric length to true length, isometric लंबाई से सत्य लंबाई का अनुपात क्या होता है? तो यहां पर जो रेशो निकल के आता है वो हमारा 0.815 निकल के आता है। आइसोमेट्रिक व्यू मतलब समझ रहे हो, जो एंगल में हम लोग लगाएं उसकी बात बेसिकली कर रहा है, और जो एग्जैक्टली ट्रू लेंथ है, क्योंकि ये हम लोग 30 डिग्री के एंगल में लगाएंगे तो उसका ये रेशो 0.815 रहता है। ये ड्राइंग से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब देखा जाए तो ये भी हमारा ड्राइंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, लेकिन ये हमारे टेक्निकल में भी है, इसीलिए आपको दोनों से कहीं से भी पूछ सक, बोल सकते हो आप। The symbol of medium finishes, यहां पर हम लोग सरफेस फिनिश को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ये क्वेश्चन पहले आया हुआ था और वहां पर हम लोगों ने देखा था कि उसको हम लोग ट्रायंगल से रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो यही ट्रायंगल है। अब यहां पर क्या पूछ लिया है कि मीडियम फिनिश किस सिंबल में होगा। देखो सबसे रफ होता है ये, है ना, उसके बाद में ये, उसके बाद में जैसे जैसे ट्रायंगल बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे सरफेस फिनिश हमारी बढ़ती जाएगी। पांच ग्रुप में बांटा हुआ है तो सबसे ज्यादा फिनिश हमारा क्या होता है, जिसमें चार ट्रायंगल होते हैं, है ना। फिर उसके बाद में आ जाता है जिसमें तीन ट्रायंगल होते हैं, फिर उसके बाद में आ जाता है जिसमें दो ट्रायंगल होते हैं, फिर उसके बाद में आ जाता है जिसमें एक ट्रायंगल होता है, फिर उसके बाद में आ जाता है ये रफ बिना मशीन की हुई सरफेस। तो दो और दो बीच में आता है ये वाला, पांच ग्रेड है बेसिकली, पांच टाइप है। तो मीडियम वाला कौन सा होता है, दो ट्रायंगल वाला, तो सी ऑप्शन यहां पे करेक्ट होगा, है ना। अगला क्वेश्चन है the portion of file which is not hardened is, कौन से पार्ट को हार्ड नहीं किया जाता है, है ना, कौन से पार्ट को हार्ड नहीं किया जाता फाइल का, रेती के कौन से भाग को कठोर नहीं किया जाता है, तो वो हमारा टैंग पार्ट होता है, क्योंकि भैया उसको फिट करते हैं हैंडल में, और हैंडल में फिट करते टाइम हमको इंपैक्ट फोर्स लगाना होता है। और हमने क्या देखा था, यदि हमारा हार्ड होगा मटेरियल तो वो टूट के बिखर जाएगा, इंपैक्ट फोर्स को सहन नहीं कर पाएगा, उसको होना चाहिए चीमड़ यानी कि टफ। तो बेसिकली जब हम लोग हार्ड करते हैं तो ब्रटलनेस साथ में दिया हुआ उपहार होता है हीट ट्रीटमेंट का, राइट। तो हार्डनिंग के साथ में कहीं ना कहीं ब्रटलनेस भी इंक्रीज होती है और उसी के लिए हम लोग टेम्परिंग करते हैं। लेकिन यहां पर हम टैंग को हार्ड ही नहीं करते ताकि ब्रटलनेस की प्रॉपर्टीज आए ही नहीं, इसीलिए टैंग पोर्शन को हार्ड नहीं किया जाता है। The corresponding value of minus forty degree Celsius in degree Fahrenheit equal, क्या होगा करेक्ट आंसर कि डिग्री फ़ारेनहाइट में माइनस चालीस डिग्री किसके समतुल्य होगा।
क्या होगा भाई, क्या होगा? 40 माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट इक्वल टू क्या होता है? माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट इक्वल टू क्या होगा? बहुत बढ़िया, दोनों हमारे क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं ना। फर्स्ट क्लियर हो गया भाई, क्या चल रहा है? चलिए बहुत बढ़िया, तो दोनों हमारे क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं ना। माइनस चालीस डिग्री पर दोनों का मान हमारा सेम हो जाता है। कई बार थ्योरेटिकल पूछ लेता है और कई बार इस प्रकार भी पूछ लेता है। तो 40 डिग्री सेल्सियस माइनस 40 degree Fahrenheit. 25.4 millimetre is equal to 1 inch equal to कितने मिलीमीटर होता है? 25.4 मिलीमीटर। यदि सेंटीमीटर की बात करता है तो 2.54 सेंटीमीटर है ना। चलिए अगला question, which one of the following is an ore of silver. निम्नलिखित में से कौन सा रजत का अयस्क है, है ना? सिल्वर का अयस्क कौन सा होता है? अर्जेंटाई हमारा होता है। अगला यहाँ पर एक सिंपल सा क्वेश्चन दिया है जो है सिंप्लीफिकेशन से रिलेटेड है। तो तीन का स्क्वायर नाइन हो जाता है एंड टू की घात जीरो होगा तो वन होगा, इलेवन की घात जीरो होगा तो वन होगा। ये हमारा नाइन, तो कितना निकल के आएगा यहाँ पर? इलेवन आना चाहिए फिर इस हिसाब से तो, है ना। तो यहाँ पर हमारा कितना आएगा? अच्छा मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई है ना, तो यहाँ पे तीन तिरका नौ प्लस एक मल्टीप्लाई बाय एक, तो ये नाइन प्लस एक हमारा कितना होगा, दस होगा, क्योंकि किसकी भी घात जीरो है तो उसकी वैल्यू एक होती है ना। अगला क्वेश्चन क्या है, आ, तरल बूंदें या गैसीय बुलबुले सदैव गोलाकार होते हैं किस कारण से? पृष्ठीय तनाव के कारण। तो यहां से कई बारी क्वेश्चन आप लोगों का पूछा जाता है कि यहाँ पे जो लिक्विड है यानी कि तरल बूंद है या गैसीय बुलबुले हैं या बरसात की बूंदें हैं, वो गोल किस वजह से होती हैं? क्योंकि पृष्ठीय तनाव जो होता है, सरफेस टेंशन जो होती है, उसकी वजह से उनका आकार गोल होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखो पूछा गया है 71 नंबर का कि विशेष यहाँ पे बुसेज का औसत व्यास 18 मिलीमीटर है, यदि एक बुश सम्मिलित किया जाता, जाता है तो औसत हो जाता है 18.2, सातवें बुश का व्यास क्या होगा? तो ये भी बेसिकली हमारा न्यूमेरिकल क्वेश्चन है जो कि औसत से रिलेटेड है। तो यहाँ पे भी, यहाँ पर भी देखोगे आप लोग 45 degree cos 45 sin 45 degree minus cos 45 degree 0 degree हो जाएगा। तो इस तरीके के यहाँ पर न्यूमेरिकल भी है जो काफी सिंपल है, यानी कि बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है, जिसका बेसिक टेंथ स्टैंडर्ड का मैथ भी है वो आराम से कर लेगा। यहाँ पर ब्रास के अलॉय के बारे में पूछा है तो ब्रास हमारा कॉपर एंड जिंक का अलॉय होता है, यदि वो ब्रॉन्ज की बात करता है तो कॉपर एंड टिन हमारा करेक्ट होता है। यहाँ पर पूछा है एक ट्रेन पांच मीटर प्रति सेकंड की चाल से चल रही है तो उसको घंटा हमको किस में कन्वर्ट करना है, आ, यहाँ पे then distance travel in one hour, एक आवर में कितना ट्रेवल करेगी, तो मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर घंटे में कन्वर्ट कर दोगे, आराम से अठारह हमारा निकल के आएगा। अठारह बटे पांच से मल्टीप्लाई करोगे, पांच से पांच हमारा कैंसिल हो जाएगा, अठारह किलोमीटर। बहुत सिंपल दिया है। Sine theta is equal to क्या होता है, लंब बटा कर्ण होता है, तो यहां पर सी ऑप्शन होगा, लंब बटा विकर्ण। नेक्स्ट है one horse power equal to एक अश्व शक्ति बराबर सात सौ छियालीस वाट होते हैं। सिंपल क्वेश्चन है। द यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस, प्रतिरोध की इकाई क्या है, ओम हमारी प्रतिरोध की यूनिट होती है। आवर्धक लेंस का प्रयोग निम्न में से किस लिए किया जाता है? भाई किस लिए किया जाता है? जॉब को सही मापना, to accurate measure the job. क्योंकि वहां पर मैग्नीफाइंग ग्लास का प्रयोग कर रहे हैं, वो छोटी चीज को बड़ा करके हमको दिखा रहा है, है ना, तो यहां पर इसीलिए डी ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन, आइसोमेट्रिक दृश्य दर्शाता है three side of job. Isometric view हम लोग किस प्रकार देखते हैं भैया? जैसे ये हमारा एक आइसोमेट्रिक व्यू है, ये घन बनाया, घन मान लो या घना मान लो, ये तीन तरफ का दृश्य दिखा रहा है, एक ये, एक ये, एक ये, पीछे का दृश्य थोड़ी दिख रहा है हम लोगों को। तो ये आइसोमेट्रिक व्यू है, हम लोगों का थ्री साइड जो है दिखाता है। बेंच वाइज स्पेंडल है, बेंच वाइज में किस प्रकार की चूड़ियां होती हैं भैया? बी चूड़ियां कटी होती है बेंच वाइज के स्पेंडल पर, स्क्वायर थ्रेड बेसिकली कटी होती है। तो बी ऑप्शन यहां से हम लोगों का करेक्ट है। तो देख सकते हो ये अस्सी प्रश्न जो है वो हमारे टेक्निकल के हैं। यहां पर देखो आप पूरे क्वेश्चन पेपर की समरी को समझ लो, पूरे क्वेश्चन पेपर की समरी को समझ लो। अस्सी प्रश्न टेक्निकल थे, है ना, इनमें से आप मान सकते हो सिक्स क्वेश्चन जो है उसमें न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, और ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन एक्चुअल में देखा जाए तो बेसिक लेवल के, ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा कुछ बेसिक लेवल के थे। इनमें से लगभग मान सकते हैं कि तीन या चार क्वेश्चन साइंस से रिलेटेड थे, तो वो भी बहुत कॉमन थे। वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस जो है डब्ल्यू सी एस, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है आप लोगों के लिए, उसको कवर होना जरूरी है क्योंकि वहां से भी पांच सात क्वेश्चन भी इंक्लूड कर रहा है। तो यदि मैं बोलता हूं कि पांच सात क्वेश्चन भी इंक्लूड कर ले तो भी आपका यदि वो क्वेश्चन करेक्ट हो रहा है और सामने वाले गलत हो रहे हैं तो वही तो मेरिट बन जाती है। अब देखो यहां पर जो क्वेश्चन थे वह जनरल एप्टीट्यूड के क्वेश्चन पूछे जाते थे पहले, लेकिन अभी का जो एग्जाम पैटर्न है वहां पर जनरल एप्टीट्यूड जो टॉपिक है उस टॉपिक को हटा के जनरल अवेयरनेस के टोटल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अब जनरल एप्टीट्यूड में यहां पर मैथमेटिक्स के भी थे, कुछ जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन भी आते थे, लेकिन अभी जो है जनरल अवेयरनेस के ही टोटल प्रश्न आएंगे, यहां पर मैथमेटिक्स के प्रश्न नहीं आएंगे। तो मे बी जो आपका पोर्शन ऊपर जहां पे एक एक दो दो मैथमेटिक्स के क्वेश्चन इंक्लूड किए थे वो शायद आपके इंक्लूड नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि वहां पर वो हो सकता है साइंस के क्वेश्चन की तरफ ज्यादा जाए, क्योंकि मैथमेटिक्स उसने हटा ही दिया है, है ना। तो यहां पर देखोगे क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड के कुछ इस तरीके से आते थे, यहां पर भी सिंपल ही रहते थे। आपने कुछ सेब खरीदे, पहले दिन आपने एक एवं शेष का एक बटा चार भाग खाया, दूसरे दिन आपने दो और शेष का एक बटा चार भाग खाया, तीसरे दिन आप संपूर्ण बाकी शेष तीन सेब खाए, आपने कितने सेब खरीदे? तो कुछ इस तरीके के क्वेश्चन थे। अब यहाँ पर भी वही देखोगे आप, एक निश्चित पुरुषों की संख्या एक कार्य को 40 दिन में कर रही है तो छह पुरुष बढ़ा दिए, उसके बाद इस तरीके का समय हम लोगों को निकालना था। तो ये हमारे क्या है, ये नॉन टेक के क्वेश्चन थे, लेकिन यहाँ पर हम लोग जर्नल अवेयरनेस के कुछ क्वेश्चन पूछे थे, उसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं कि जर्नल अवेयरनेस के क्वेश्चन ये यहाँ पर रीजनिंग के थे। यहाँ पर देखो पृथ्वी की बाहतम परत है, तो यहाँ पर यह पूछा था पृष्ठभूमि होता है, भारत का प्रथम लोकपाल कौन है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन इन्होंने पूछे थे। संसद के सदन पर बजट की घोषणा कौन करता है, है ना, वित्त मंत्री करते हैं, सभी को पता है, निर्मला सीतारमन नहीं आती है बजट लेके, है ना, एक फरवरी को। और यहाँ पर तारों के टिमटिमाने के पीछे क्या कारण है, तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हैं। तो यहाँ पर देखो जैसे जर्नल अवेयरनेस की तरफ वो गया तो जर्नल अवेयरनेस के जो क्वेश्चन बेसिकली हैं वो बहुत ज्यादा हाई लेवल के क्वेश्चन है, यानी कि बेसिक जो क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। साइंस में आप जाओगे, साइंस में ये क्वेश्चन मतलब तारों का टिमटिमाना हो गया, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पके, मतलब ये आपके मुंह पे रखे रहते हैं यदि आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो। आप देखोगे कई सारे बुक्स जो हैं, जो शॉर्ट बुक्स हैं जनरल अवेयर, जो आपकी जनरल साइंस की, वहां ये क्वेश्चन आपको मिल ही जाएंगे, कई बार ही मिल जाएंगे। तो इस प्रकार के क्वेश्चन कुछ यहाँ पे इंक्लूड किए गए। तो यहाँ पे ये अगेन रीजनिंग के क्वेश्चन उन्होंने इंक्लूड किए, अगेन और जनरल अवेयरनेस का। अब देखो महाभारत प्रसिद्ध प्राचीन कलिंग का हिस्सा किसका क्षेत्र बना। अब स्पेशली यहाँ पे उड़ीसा से रिलेटेड क्वेश्चन था ये, तो ये उड़ीसा का क्वेश्चन। अब देखो ये चीज समझो, ये उड़ीसा का क्वेश्चन आ गया। यहां पर देखोगे समुद्र पत्तन जो उड़ीसा राज्य में नहीं है, तो यहां पर भी ये देखा जाए तो उड़ीसा वाला स्टूडेंट्स इसको जल्दी कैच करेगा, क्योंकि उसको उड़िया के, उड़ीसा अपने राज्य के बारे में हर स्टूडेंट्स को अपनी ज्यादा इंफॉर्मेशन होती है। तो यहां पर भी आप देखोगे तो ये भी एक तरीके से उड़ीसा स्पेसिफिक क्वेश्चन हो गया, यदि थोड़ा सा भी देखा जाए, लेकिन वो पूरी तरह से नहीं गया, तो ये नॉर्मल आपको भी पता होगा। अब यहां पर देखोगे उड़ीसा में जुआंग किसका अंग है, त्योहार, नृत्य, संगीत या फिर जनजाति का, तो यहाँ पे ये जनजाति का, तो ये भी हमारा क्या हो गया, उड़िया स्पेसिफिक क्वेश्चन हो गया। ध्यान रख, थोड़ा सा ध्यान देना, मैं मतलब देखो समझाना क्या चाह रहा हूं आपको। तो यहाँ पे जो जनरल अवेयरनेस था बेसिकली लगभग हम बोल सकते हैं कि आठ प्रश्न जनरल अवेयरनेस के या सात प्रश्न जनरल अवेयरनेस के, वहां पे चार प्रश्न जो है उसने थोड़ा सा उड़ीसा से कनेक्ट करने का कोशिश किया है। ये पक्षपात तो देखने को मिला ही है और उड़ीसा वालों को थोड़ा फायदा भी होगा इसका, और अदर स्टूडेंट्स ऐसा नहीं है कि उनको फायदा नहीं मिलेगा, वो थोड़ा सा स्टडी करेंगे तो उनको भी फायदा मिलेगा। और ये चीज़ें कोई बहुत वैसी नहीं है, मतलब बेसिक चीज़ें हैं, मतलब कोई बहुत ज़्यादा नहीं है आपका। यदि आप थोड़ा सा कवर करोगे तो आपका वो चीज़ें भी क्लियर होती दिखेंगी और डेफिनेटली वो चीज़ें मेरे द्वारा कोर्स में आपको मिल रही होंगी, चीज़ें बेफिक्र रहो। बाकी मैंने आपको एक आइडिया सारा लगा दिया है कि किस प्रकार आपको आगे बढ़ना है अपनी प्रिपरेशन को लेके। सो, सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल सभी लोग एक बार थम्स अप कर दो क्लास को, है ना। सर हिस्ट्री जीके साइंस सब पढ़ना पड़ेगा। देखो हिस्ट्री से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं दे रहा होगा, लेकिन जीके से जरूर वो बहुत ज़्यादा रोहित क्वेश्चन दे रहा होगा, वो सॉरी उससे साइंस से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन वो इंक्लूड करने का कोशिश कर रहा होगा। तो साइंस तो आपको करना ही है और जनरल साइंस करना है। उसके अलावा थोड़ा सा हिस्ट्री में जो पॉपुलर क्वेश्चन है उनको आपको देखना पड़ेगा। यहाँ पर पर्टिकुलर बहुत ज़्यादा हिस्ट्री के टॉपिक को नहीं पढ़ने लगना है आपको, अकबर बीरबल और ये और वो फलाना ढिमकाना, इतना डीपली नहीं जाना है आपको। अठारह सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड कुछ चीज़ें क्लियर होना चाहिए, जो पॉपुलर पॉपुलर चीज़ें हैं केवल दैट्स इट. प्रैक्टिस सेट जो है, कोई अच्छा सा बुक है जहाँ पे प्रैक्टिस सेट दिए हैं, केवल उनको भी पढ़ लोगे इनफ है। अरे यार सर जी प्लीज़ मेरा नाम लो, आपका नाम पता नहीं मुझे लग रहा है कौन सी लैंग्वेज में तो लिखा है, मुझे तो मेरे सामने तो ऐसा ही कमेंट कुछ आ रहा है जैसे चाइना वाइना में लिखा हो, तो अब मैं कैसे नाम लूँ। आप जैसे आपने टाइप किया वैसे ही आप अपना नाम टाइप कर सकते हो तो ज़रूर मैं आपका नेम ले सकता हूँ। क्लास टाइम यहाँ पर तो अभी क्लास यूट्यूब पर थोड़ा सा वीडियोस ही आएगा, रिकॉर्डेड वीडियोस। बाकी कोर्सेज में तो सभी को पता ही है सेवन पी एम पर, शाम के सेवन पी एम पर क्लास होता है, है ना, शाम के सात बजे, वो एप्लीकेशन पर है बेसिकली, है ना। साइंस थोड़ा करना पड़ेगा, है ना। चलिए thank you so much again. जो भी स्टूडेंट्स हैं जो steel authority of India limited की प्रिपरेशन कर रहे हैं, डिटेल्स में सारा कुछ चीज़ों को मैं यहाँ पे कोर्सेज में कवर करा रहा हूँ। डेफिनेटली ये कोर्सेज फ्री नहीं रहता है, पेड रहता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं सर पेड कोर्सेज है। यहाँ पे अमाउंट आपका चौदह सौ निन्यानवे रहता है। अब इसमें देखो है क्या, बेसिकली है क्या, टोटल टेक्निकल है, लाइव क्लासेस है, रिकॉर्डेड क्लासेस है, हर संडे आपका टेस्ट है, जर्नल अवेयरनेस है, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस है, सात महीने की वैलिडिटी है। मतलब आप मंथली भी लगाते हो ना, सौ डेढ़ सौ रुपये निकल के आता है, फिर भी बोलते हैं सर कॉस्टली है। तो यहाँ पे उसी वजह से मैंने कॉस्ट भी यहाँ से रिड्यूस किया कि भाई हर बच्चा इसको अफोर्ड कर सके। उतने की ना लोग बाग पार्टी कर जाते होंगे आप में से, लेकिन क्या जब सही जगह पर इन्वेस्ट करने की बारी आती है वहां डेफिनेटली पीछे हटते हैं। और जहां सही कंटेंट मिल रहा हो, सारी चीजें सही हो। अब वही चीज अभी मेरे पास कमेंट आता है, सर बहुत सारे लोग तो आपको कोर्स जो है पाँच सौ निन्यानवे में दे रहे हैं, लेकिन भाई वहां पे और यहाँ में कुछ अंतर है। आप मुझे बताओ, आपको एक बीमारी है, आपको उसका इलाज करवाना है। एक बैठा है झोला छाप डॉक्टर, वो ले रहा है सौ रुपये फीस। अब वो पढ़ा कुछ आप, वो आपको दवाई आपके मतलब जो बीमारी है उससे रिलेटेड दे ही नहीं रहा है, मेहनत कर ही नहीं रहा है वो जो है। अब कोई एक अच्छा क्वालिफाइड डॉक्टर है जो आपकी दवाई सही तरीके से दे रहा है, उसका कॉस्ट थोड़ा सा रीजनेबल है, तो आप उसको उस चीज़ से कंपेयर नहीं कर सकते हो। वहां पे एक्चुअल में कॉस्टली है क्या, उस चीज़ को थोड़ा आपको यहां से समझना पड़ेगा कि मिल क्या रहा है, वैलिडिटी कितनी है। आप वन टाइम देख रहे हो लेकिन ये नहीं देख रहे हो कि आपने तो चौदह सौ निन्यानवे पे किया, वो टीचर एक साल तक आपसे वन टू वन कनेक्ट होके सारी चीज़ों को पढ़ा रहा है, तो वो चीज़ें भी देखना होती हैं, है ना। तो चाहो तो आपका एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप जो है सारी चीज़ों को देख सकते हो, एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां से कर सकते हो। सो आई होप बाकी जो भी स्टूडेंट्स हैं, बाकी बहुत सारी क्लासेस मेरी फ्री ऑफ कॉस्ट भी यूट्यूब पर अवेलेबल है, सीरीज की सीरीज अवेलेबल है, वहां से भी टेक्निकल बहुत बढ़िया तरीके से इंप्रूव किया जा सकता है। लेकिन होता क्या है, वहां पर केवल सीक्वेंस में चीज़ें मिल जाती हैं, कनेक्टिविटी के साथ चीज़ें मिल जाती है, तो वो एक फ़ायदा होता है। और जो स्टूडेंट्स मेहनत कर रहा है वो डेफिनेटली यूट्यूब से भी बहुत बेहतर प्रिपरेशन अपनी कर सकता है। झोला छाप <laughs> नहीं, मेरा कहने का मतलब एक एग्जाम्पल है, जो चीज़ों को समझता है वो बहुत बेहतर। सर मेरा नाम जयकुल है। हाँ जयकुल, बिल्कुल अभी आपका नेम मिल गया है। Kannada language available, Kannada language तो not available, English and Hindi both language available है। यानी कि यहाँ पर जो प्रेजेंटेशन होता है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में बेसिकली अवेलेबल होता है आप लोगों का, है ना। सेंटर कहाँ कहाँ पर ONLINE कोर्स है आप लोगों का, एप्लीकेशन पे जाके वहां से आपको अच्छा सेंटर जो एग्जाम सेंटर की यदि बात करें उसके ऊपर मैंने पर्टिकुलर वीडियो बना दिया है, उन्होंने कोई भी आ, जो है सिटी चूज करने का ऑप्शन आपको नहीं दिया। चलिए थैंक यू सो मच सभी स्टूडेंट्स को, thanks for watching and bye bye. मिलते हैं अगली क्लास में या अगले वीडियो में। Okay, thank you so much.